Hello दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे online channel Aaradhya RAS academy में। दोस्तों, राजस्थान में आयोजित राजस्थान पटवार भर्ती परीक्षा 2021 के नवीनतम पाठ्यक्रम के अनुसार मॉडल पेपर की टेस्ट सीरीज स्टार्ट की जा रही है नए सिरे से, जिसमें आज अपना पहला नंबर का मॉडल पेपर है। प्रत्येक मॉडल पेपर में आपको सिलेबस के अनुसार 150 प्रश्न दिए जाएंगे जो आपकी परीक्षा की दृष्टि से अत्यंत महत्वपूर्ण है। दोस्तों, करीबन मैं आपको परीक्षा से पहले दोस्तों 80 मॉडल पेपर है वो करवा दूंगा। अगर आप रोजाना मेरे साथ में चलते हैं तो दोस्तों आपका पटवारी के अंदर सोर्स सिलेक्शन माना जाएगा अगर आप 80 मॉडल पेपरों का टेस्ट दे लेते हैं। बस शर्त यह रहेगी कि रोजाना आपको मेरे साथ में चलना होगा और जैसे ही कोई प्रश्न मान लो कि गलत होता है तो दोस्तों आप उसका उत्तर है वो कमेंट में भी देख सकते हैं, ठीक है। तो रोजाना मेरे साथ में टेस्ट देना है और रोजाना मेरे साथ में चलना है। Aaradhya RAS Academy के यूट्यूब चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें, बेल आइकन को दबाएं, वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के पास में फेसबुक व्हाट्सएप ग्रुप पे शेयर जरूर करें। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज का अपना इसमें पहला प्रश्न। देखिए, सबसे पहले यहाँ पे पहला प्रश्न पूछा गया है कि अस्पृश्यता का निषेध संविधान के किस अनुच्छेद में वर्णित है। तो दोस्तों ये तो सभी को पता होगा। देखिए अनुच्छेद सत्रह, अनुच्छेद सत्रह में यह यानी कि छुआछूत से संबंधित अपने को जानकारी प्राप्त होती है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है सी नंबर का ऑप्शन, बिल्कुल सही उत्तर। नेक्स्ट है, आगे देखिए, मौर्य काल में स्थानिक कौन था। यहाँ पे मौर्यकालीन में एक स्थानिक होता था, स्थानिक दोस्तों एक पद होता था, और ये किसको बोलते थे? तो ये बोलते थे दोस्तों जिला प्रशासक को। एक नंबर का ऑप्शन इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। तीन नंबर का प्रश्न है इसमें देखिए, महाबलीपुरम के रथ मंदिरों का निर्माण किस पल्लव शासक के शासनकाल में हुआ? महाबलीपुरम के रथ मंदिरों का निर्माण किस पल्लव शासक के बारे, किस पल्लव शासक के शासनकाल में हुआ? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है नरसिंह वर्मन प्रथम के शासनकाल में महाबलीपुरम के रथ मंदिरों का निर्माण हुआ था। बी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, आगरा के प्रसिद्ध बुलंद दरवाजे का निर्माण किस मुगल शासक ने करवाया था? तो किस मुगल शासक ने करवाया था? तो दोस्तों अकबर ने करवाया था। सी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा अकबर। पांच नंबर का प्रश्न है, यहाँ पे देखिए, भारत में प्रांतीय स्वायत्तता शुरू की गई थी। भारत में प्रांतीय स्वायत्तता शुरू की गई थी, तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है इसमें भारत सरकार अधिनियम 1935 के द्वारा। भारत सरकार अधिनियम 1935 के द्वारा दोस्तों भारत में प्रांतीय स्वायत्तता शुरू की गई थी। तो इसमें सी नंबर का ऑप्शन इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, कैबिनेट मिशन भारत कब आया था? तो कैबिनेट मिशन है वो भारत कब आया था? तो दोस्तों ये आया था 1946 में। कब आया था? 1946 में। और क्रिप्स मिशन कब आया था? तो ये आया था 1942 में, ठीक है। तो यहाँ पे इस प्रश्न का राइट आंसर डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। सात नंबर का प्रश्न है, इसमें देखिए राज्यसभा के सदस्यों का चुनाव कितनी अवधि के लिए किया जाता है? राज्यसभा के सदस्यों का चुनाव कितनी अवधि के लिए किया जाता है? तो मित्रों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है छह वर्ष के लिए किया जाता है, जिसमें से दो वर्ष में एक तिहाई सदस्य हैं वो दोस्तों सेवानिवृत्त हो जाते हैं। आगे देखिए इसमें अनुच्छेद 360 का संबंध किससे है? अनुच्छेद 360 का संबंध है वो किससे है? तो वो है दोस्तों वित्तीय आपातकाल से संबंधित है अनुच्छेद 360 का संबंध, और ये अभी तक एक बार भी इसका प्रयोग नहीं हुआ है वित्तीय आपातकाल का, तो इसमें सी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए दोस्तों इसमें ना नौ नंबर का प्रश्न है, इसमें देखिए निम्न में से कौन सा युग्म सही नहीं है? कौन सा युग्म इसमें सही नहीं है? तो दोस्तों एक तरफ तो दे रखे हैं दर्रे और दूसरी तरफ स्थान दे रखे हैं, यानी कि कौन से दर्रे कहाँ पर स्थित हैं जिसमें से एक गलत दे रखा है। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों सिक्किम में आपको जेलेफे दर्रा देखने को मिलेगा, बिल्कुल सही है। हिमाचल प्रदेश में दोस्तों सिपकिला दर्रा देखने को मिलेगा, बिल्कुल सही है। जम्मू कश्मीर में जोजिला दर्रा देखने को मिलेगा, ये भी बिल्कुल सही है। यहाँ पे देखिए अरुणाचल प्रदेश में यहाँ पे नाथुला दर्रा दे रखा है, ये नाथुला दर्रा है ये दोस्तों सिक्किम में है, यहाँ पे अरुणाचल प्रदेश गलत दे रखा है। तो अरुणाचल प्रदेश में दोस्तों कौन कौन सा दर्रा है? तो दोस्तों देखिए अरुणाचल प्रदेश में जो बोमडीला है, ठीक है, बारालाचा दर्रा है, ये अरुणाचल प्रदेश में स्थित हैं, लेकिन यहाँ पे नाथुला है वो गलत दे रखा है, इसलिए अपना जो राइट आंसर है वो दोस्तों कौन सा हो जाएगा? वो है सी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए निम्न में से किस मिट्टी के क्षेत्र को अनाज का कटोरा कहा जाता है? किस मिट्टी के क्षेत्र को अनाज का कटोरा कहा जाता है? तो मित्रों इसका सही उत्तर हो जाएगा वो है इसमें जलोढ़ मिट्टी को अनाज का कटोरा कहा जाता है। तो इसमें सी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट, देश के वर्तमान गृह मंत्री हैं, देश के वर्तमान गृह मंत्री हैं तो दोस्तों कौन है? अमित शाह। बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। देखिए कुछ क्वेश्चन इजी भी मिलेंगे और कुछ क्वेश्चन आपको हार्ड में मिलेंगे, ठीक है, ये आपको इसमें याद रखना है। अब देखिए अब आ गया प्रश्न अच्छा लेवल का। यहाँ पे देखिए मध्य प्रदेश के किस ऐतिहासिक पर्यटन स्थल यानी कि मध्य प्रदेश के किस ऐतिहासिक पर्यटक स्थल को वर्ष 2019 में यूनेस्को की विश्व धरोहर की अस्थायी सूची में शामिल किया गया है? तो वो मध्य प्रदेश का कौन सा ऐतिहासिक पर्यटन स्थल है जिसको विश्व धरोहर की अस्थायी सूची में शामिल किया गया है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा वो है दोस्तों ओरछा। ए नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा ओरछा। नेक्स्ट, निम्न में से किस संसद ने विश्व में सर्वप्रथम जलवायु आपातकाल की घोषणा की? यानी कि दोस्तों किस देश की संसद ने विश्व में सर्वप्रथम जलवायु आपातकाल की घोषणा की? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है ब्रिटेन। बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा ब्रिटेन। नेक्स्ट है, आगे देखिए, निम्नलिखित में से किसको किसी कोशिका में अचल संपत्ति माना जाता है? बताइए, किसको किसी कोशिका में अचल संपत्ति माना जाता है? तो ये माना जाता है दोस्तों न्यूक्लिक अम्ल को अचल संपत्ति माना जाता है। तो इसमें डी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन मनुष्य में श्वसन रंजक है? कौन मनुष्य में श्वसन रंजक है? तो दोस्तों वो है इसमें हीमोग्लोबिन। ठीक है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इसमें डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए, काली मौत किसे कहते हैं? यहाँ पे पूछा गया है काली मौत किसे कहते हैं, तो दोस्तों ये कहते हैं प्लेग को। किसको कहते हैं? प्लेग को काली मौत कहते हैं। तो इसमें बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। सत्रह नंबर का प्रश्न है, इसमें देखिए, महावीर स्वामी की मृत्यु के बाद कौन जैनियों का प्रधान बना? महावीर स्वामी की मृत्यु के बाद कौन जैनियों का प्रधान बना? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है देखिए सुधर्मन। सुधर्मन है ये दोस्तों महावीर स्वामी की मृत्यु के बाद जैनियों का प्रधान बना था सुधर्मन। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इसमें ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। नेक्स्ट आगे देखिए, सत्रहवीं लोकसभा चुनाव में भारतीय जनता पार्टी को कुल कितनी सीटों पर विजय प्राप्त हुई? सत्रहवीं लोकसभा चुनाव में भारतीय जनता पार्टी को कुल कितनी सीटों पर विजय प्राप्त हुई? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है 303 सीटों पर। डी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा 303 सीटों पर। आगे देखिए इसमें उन्नीस नंबर का प्रश्न, यहाँ पर देखिए दोस्तों, नखलिस्तान या सिंध का बाग कहलाता है। नखलिस्तान या सिंध का बाग कहलाता है तो दोस्तों ये मोहनजोदड़ो, मोहनजोदड़ो है, ये नखलिस्तान या सिंध का बाग कहलाता है। बी नंबर का ऑप्शन इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, वर्तमान में किसी व्यक्ति की पहचान हेतु रेटिना, कॉर्निया एवं हाथ के अंगूठे को स्कैन किया जाता है, यह विधि क्या कहलाती है? ठीक है, किसी व्यक्ति की पहचान हेतु दोस्तों रेटिना, कॉर्निया एवं हाथ के अंगूठे को स्कैन किया जाता है, यह विधि है वो क्या कहलाती है? तो यह कहलाती है बायोमेट्रिक अन्वेषण। बायोमेट्रिक अन्वेषण कहलाती है। तो इसमें बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है इक्कीस नंबर का प्रश्न है, इसमें देखिए न्यायिक पुनरावलोकन किस देश के संविधान की देन है? न्यायिक पुनरावलोकन ये दोस्तों अमेरिका के देश की देन है, न्यायिक पुनरावलोकन की शक्ति है। ठीक है, ये तो इसमें ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए, टीवी रिमोट में प्रयुक्त तरंगे हैं, तो वो तरंगे कौन सी है? तो वो है अवरक्त तरंगे। कौन सी है? अवरक्त तरंगे। नेक्स्ट, भारतीय संविधान की दोस्तों प्रस्तावना में कितनी बार संशोधन हुआ है? तो कितनी बार संशोधन हुआ है? तो दोस्तों प्रस्तावना में सिर्फ एक बार ही संशोधन हुआ है। और कब हुआ था वो? वो हुआ था बयालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर में। ठीक है, वो तीन शब्द जोड़े गए थे, पंथ निरपेक्ष धर्म, पंथ निरपेक्ष समाजवाद। ठीक है, ये तीन शब्द जोड़े गए थे।
देखिए इसमें चौबीस नंबर का प्रश्न है, मोबाइल फोन्स द्वारा उत्पादित ई कचरे में कौन सा तत्व सर्वाधिक मात्रा में उपस्थित होता है? मोबाइल फोन्स द्वारा उत्पादित ई कचरे में कौन सा तत्व सर्वाधिक मात्रा में उपस्थित होता है? राइट आंसर हो जाएगा इसका वो है कॉपर, ए नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट, कौन सी धातु अधिक वायु प्रदूषण का कारण बनती है? तो वो है दोस्तों इसमें सीसा। सीसा है ये दोस्तों अधिक वायु प्रदूषण का कारण बनती है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। नेक्स्ट है, पूर्वी घाटों तथा पश्चिमी घाटों का निम्नलिखित में से कौन सा संधि बिंदु है? पूर्वी घाटों तथा पश्चिमी घाटों का निम्नलिखित में से कौन सा संधि बिंदु है? तो वो है दोस्तों इसमें कौन सा? तो नीलगिरी पहाड़ी, सी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, नीलगिरी पहाड़ी। आगे देखिए दोस्तों इसमें 27 नंबर का प्रश्न है, बहुत ही अच्छा प्रश्न है। यहाँ पे देखिए राष्ट्रीय संस्थागत रैंकिंग रूपरेखा के तहत 11 जून 2020 को जारी इंडिया रैंकिंग्स में किस स्थान को शीर्ष 10 स्थानों की सूची में दोस्तों शीर्ष स्थान मिला है? तो वो कौन से संस्थान को दोस्तों शीर्ष स्थान मिला है? ठीक है, राष्ट्रीय संस्थागत रैंकिंग रूपरेखा के तहत, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान मद्रास, सी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए मित्रों इसमें 28 नंबर का प्रश्न है। यहाँ पे देखिए भारत ने किस देश के साथ 2009 में संपन्न द्विपक्षीय रणनीतिक साझेदारी को एक व्यापक रणनीतिक साझेदारी के रूप में उन्नत करने के लिए प्रतिबद्धता जून 2020 में व्यक्त की थी? द्विपक्षीय रणनीतिक साझेदारी को, ठीक है, एक व्यापक रणनीतिक साझेदारी के रूप में उन्नत करने के लिए जून 2020 में ये प्रतिबद्धता व्यक्त की थी। तो ये किसने की थी? भारत और किस देश ने? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों भारत और ऑस्ट्रेलिया ने। ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए इसमें उनतीस नंबर का प्रश्न है। यहाँ पे देखिए राजस्थान बजट 2020-21 में Rajiv at the rate seventy five fund की घोषणा की गई थी, ठीक है, और ये संबंधित किससे है ये अपने को बताया। Rajiv at the rate seventy five fund की घोषणा की गई थी और ये फंड है, ठीक है, ये किससे संबंधित है वो अपने को इसमें बताना है। तो देखिए मैं आपको बता देता हूँ। देखिए स्टार्टअप्स के लिए यानी कि स्टार्टअप्स के विकास के लिए 75 करोड़ रुपए की घोषणाएं हैं वो की गई थी। तो इसका राइट आंसर इसमें बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें 30 नंबर का प्रश्न है। यहाँ पे देखिए आर्थिक रूप से पिछड़े श्रेणियों को 10% आरक्षण देने वाला पहला राज्य कौन सा बना? आर्थिक रूप से पिछड़े श्रवणों को 10% आरक्षण देने वाला पहला राज्य कौन सा बना? तो वो बना दोस्तों इसमें गुजरात। तो इसमें बी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा गुजरात। आगे देखिए भारतीय सिनेमा के राष्ट्रीय संग्रहालय का उद्घाटन प्रधानमंत्री ने किस स्थान पर किया?
भारतीय सिनेमा के राष्ट्रीय संग्रहालय का उद्घाटन प्रधानमंत्री ने किस स्थान पर किया? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है मुंबई में। तो इसका बी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा मुंबई में। आगे देखिए, भारत में सर्वाधिक लंबी समुद्र तटीय सीमा वाला राज्य है। भारत में सर्वाधिक लंबी समुद्र तटीय वाला तटीय सीमा वाला राज्य है तो वो कौन सा है? तो वो है दोस्तों इसमें गुजरात है। बी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा गुजरात। नेक्स्ट है, जनसंख्या और क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का विश्व में कौन सा स्थान है? तो विश्व में कौन सा स्थान है? तो दोस्तों ये देखिए, जनसंख्या की दृष्टि से तो दूसरा और क्षेत्रफल की दृष्टि से सातवां स्थान है, तो दूसरा और सातवां इसका राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। चौंतीस नंबर प्रश्न इसमें देखिए, वह कौन सा राज्य है जिसकी स्थलीय सीमा एक और चीन से एक और पाकिस्तान से मिलती है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? वो है दोस्तों देखिए, एक और चीन से और एक और पाकिस्तान से, तो वो है जम्मू कश्मीर। जम्मू कश्मीर की सीमा है वो पाकिस्तान से मिलती है और चाइना से भी, तो इसका आ, सी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट, महात्मा गांधी ने किस आयोग को दिवालिया बैंक पर पोस्ट डेटेड चेक कहा था? यानी कि दोस्तों महात्मा गांधी ने किस आयोग को दिवालिया बैंक पर पोस्ट डेटेड चेक कहा था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो कहा था दोस्तों क्रिप्स मिशन पर। ठीक है, तो इसमें सी नंबर ऑप्शन सही उत्तर क्रिप्स मिशन। नेक्स्ट है, गदर पार्टी के संस्थापक कौन थे? गदर पार्टी के संस्थापक थे दोस्तों कौन? लाला हरदयाल। ए नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, 1932 में पूना समझौते का मुख्य बिंदु था। पूना समझौते का जो मुख्य बिंदु था वो था दोस्तों इसमें सांप्रदायिक पंचांट। ठीक है, सांप्रदायिक पंचांट, तो इसका राइट आंसर इसमें सी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए अड़तीस नंबर का प्रश्न है, इसमें देखिए निम्नलिखित में से किसे grand old man of India के नाम से जाना जाता है? Grand old man of India के नाम से जाना जाता है, तो ये जाना जाता है दोस्तों दादा भाई नौरोजी को। ए नंबर का ऑप्शन सही उत्तर दादा भाई नौरोजी को। आगे देखिए, नवगठित प्रतापगढ़ जिले के बारे में सत्य कथन है। नवगठित प्रतापगढ़ जिले के बारे में सत्य कथन है, तो वो कौन सा है? तो वो है दोस्तों देखिए यहाँ पे इसमें क्या पूछा है, सत्य कथन पूछा है। ठीक है, देखिए दोस्तों चार ऑप्शन दिए गए हैं, अपने को बताना है कि इनमें से कौन सा है वो सही है। तो यहाँ पे देखिए प्रतापगढ़ जिले का निर्माण तीन जिलों की पांच तहसीलों को मिलाकर किया गया है, बिल्कुल सही है। यहाँ पे देखिए चित्तौड़गढ़ जिले की प्रतापगढ़, छोटी सादड़ी व अरनोद तहसील का विलय करके किया गया, बिल्कुल सही है ठीक है। चित्तौड़गढ़ के तीन जिले थे, सॉरी तीन तहसील थी। क्या नाम था? एक का नाम प्रतापगढ़, दूसरे का नाम छोटी सादड़ी और तीसरे का नाम अरनोद, ठीक है। टोटल पांच तहसीलों को मिलाकर किया गया था, जिसमें से तीन तो किसके हो गई? चित्तौड़गढ़ की, ठीक है। अब आगे देखिए, ये भी बिल्कुल सही है। देखिए बांसवाड़ा में धारियावाद का प्रतापगढ़ में विलय किया गया। अब यहाँ पे ये गलत दे रखा है दोस्तों, जो ये धारियावाद है ये दोस्तों बांसवाड़ा की तहसील नहीं थी, ये तहसील थी दोस्तों कहाँ की? तो ये उदयपुर की तहसील थी, ठीक है। कौन सी? उदयपुर की। और बांसवाड़ा की तहसील का क्या नाम था? तो दोस्तों बांसवाड़ा की तहसील का नाम था पीपल खूंट, ठीक है, पीपल खूंट, ये दोस्तों बांसवाड़ा की तहसील का नाम था। ये जो धारियावाद है ये उदयपुर की तहसील का नाम था। तो यानी कि अपना गलत कौन सा हो गया? इसमें सी नंबर का ऑप्शन है, ये तो अपना क्या है? असत्य है। चौथा देखिए, प्रतापगढ़ जिले का निर्माण परमेश चंद्र कमेटी की अनुशंसा पर किया गया, ये भी दोस्तों बिल्कुल सही है। यानी कि इसमें सही कौन कौन से हैं? तो ए, बी और डी ये इसमें सही है। तो कूट भाषा में अपने को इसका राइट आंसर देना था ए बी डी, यानी कि सी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए चालीस नंबर का प्रश्न है। देखिए निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन है दोस्तों सत्य है, कौन सा कथन सत्य है वो अपने को इसमें बताना है, ठीक है। यहाँ पे देखिए बोगी पश्चिमी राजस्थान में पाए जाने वाला दो मुखी सांप है। बोगी पश्चिमी राजस्थान में पाए जाने वाला दो मुखी सांप है। तो दोस्तों बिल्कुल सही बात है, ये कथन है, ये बिल्कुल सत्य है। आगे देखिए, दो बालू का स्तूपों के मध्य पाई जाने वाली अवतलित घृतनुमा संरचना मरहो कहलाती है। बिल्कुल सही है, बहुत ही अच्छा प्रश्न है, ये मरहो के बारे में प्रश्न पूछा जा सकता है, ठीक है। अलग से एक, दो बालू का स्तूपों के मध्य पाई जाने वाली अवतलित गर्तनुमा संरचना मरहो कहलाती है। आगे देखिए, थार का मरुस्थल ग्रेट पोलियो आर्कटिक मरुस्थल का पूर्वी भाग माना जाता है, ये भी दोस्तों इसमें सही है। इसमें तीनों ही कथन है वो सही है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इसमें डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए, अब हाई लेवल के क्वेश्चन आने लग गए, ठीक है, और कूट भाषा वाले प्रश्न आपको पटवारी के अंदर ऐसे ही प्रश्न देखने को मिलेंगे। शुरू में आपको छोटे-छोटे, फिर उसके बाद में बड़े-बड़े प्रश्न देखने को मिलेंगे। इसलिए निवेदन यही है कि आपसे कि रोजाना मेरे साथ में मॉडल पेपरों का टेस्ट देते रहिए, और मैं सिलेबस के अनुसार जो topic wise top important question है सिलेबस के अनुसार सभी सब्जेक्ट के मैं आपको करवा दूंगा। एक दो दिन में शेड्यूल बना दूंगा, ठीक है। उसके बाद में ये क्लासें हैं वो शुरू कर दी जाएगी। मॉडल पेपर का टेस्ट आपको रोजाना देना है, करीबन ज़्यादा समय नहीं लगेगा, इसमें करीबन घंटा सवा घंटे का समय लगेगा, जिसमें आपको पूरा मॉडल पेपर मिल जाएगा। रोजाना आप अगर एक मॉडल पेपर में का टेस्ट देते हो तो दोस्तों आप खुद सोच सकते हो उसके अंदर पूरा का पूरा आपका सिलेबस कवर होता है।
पूरा का पूरा पटवारी का सिलेबस कवर होता है मॉडल पेपर में, इसलिए मॉडल पेपर का टेस्ट देना बहुत ही ज़रूरी है। ठीक है, आगे देखिए दोस्तों, इसमें इकतालीस नंबर का प्रश्न है। देखिए, चंबल नदी के बारे में असत्य कथन का चयन करें। चंबल नदी के बारे में असत्य कथन का अपने को क्या करना है, चयन करना है कि कौन सा कथन इसमें असत्य है। यहाँ पे देखिए, चंबल नदी का उद्गम जानापाव की पहाड़ी से होता है, बिल्कुल सही है। मध्य प्रदेश जानापाव की पहाड़ी से चंबल नदी का उद्गम होता है। अपने को असत्य कथन बताना है। ठीक है, देखिए चंबल नदी पर राजस्थान का सबसे ऊंचा जलप्रपात चूलिया स्थित है, बिल्कुल सही है। चंबल नदी पर चित्तौड़गढ़ जिले में चूलिया जलप्रपात स्थित है, बिल्कुल सही है। ठीक है, आगे देखिए, चंबल नदी सर्वाधिक उत्खात भूमि का निर्माण करती है, ये भी दोस्तों इसमें सही है। यानी कि तीनों तो अपना सही है, तो जिसका मतलब चौथा गलत हुआ। तो चौथा देखते हैं क्या है इसमें। चंबल नदी पर स्थित बांधों का क्रम दक्षिण से उत्तर की ओर कोटा बैराज, जवाहर सागर, राणा प्रताप सागर और गांधी सागर दे रखा है। ठीक है, यहाँ पे क्या पूछा गया है अपने को कि दक्षिण से उत्तर की ओर क्रम है वो अपने को बताना है। ठीक है, तो दोस्तों यहाँ पे देखिए दक्षिण से उत्तर की ओर बांधों का सही क्रम कौन सा है। तो यहाँ पे देखिए क्या दे रखा है, दक्षिण से उत्तर की तरफ देना है, यानी कि नीचे से ऊपर की तरफ। तो सबसे पहले तो दोस्तों चंबल नदी उद्गम होगी तो वहां पे दोस्तों आपको पता है गांधी सागर बांध बना हुआ है, तो दक्षिण में सबसे पहला बांध है गांधी सागर। उसके बाद में आएगा दोस्तों राणा प्रताप सागर चित्तौड़गढ़ में, फिर उसके बाद में आएगा जवाहर सागर कोटा में, फिर वापस आएगा दोस्तों कोटा बैराज, वो भी दोस्तों कोटा में। ठीक है, यहाँ पे ये उल्टा दे रखा है। ठीक है, सबसे पहले गांधी सागर आता, फिर राणा प्रताप सागर आता, फिर जवाहर सागर आता, फिर कोटा बैराज आता। यहाँ पे ये क्रम दे रखा है, ये उत्तर से दक्षिण की ओर दे रखा है, जो कि अपना ये गलत दे रखा है। अपने को पूछा क्या था, दक्षिण से उत्तर की ओर पूछा था, तो अपना राइट आंसर इसमें डी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। बयालीस नंबर का प्रश्न इसमें देखिए, राजस्थान के निम्न झीलों में से कौन सी झील राष्ट्रीय झील संरक्षण कार्यक्रम के अंतर्गत नहीं आती है? तो वो कौन सी झील नहीं आती राष्ट्रीय झील संरक्षण कार्यक्रम के अंतर्गत? तो राइट आंसर हो जाएगा इसका वो है स्वरूप सागर झील। बाकी तीन है, फतेह सागर झील, नक्की झील और आना सागर झील, ये तीनों आती है। इसमें बी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है तियालीस नंबर प्रश्न है, राजस्थान कृषि उपज विपणन अधिनियम लागू करने का मुख्य उद्देश्य क्या है? तो इसको लागू करने का मुख्य उद्देश्य यह है कि कृषि उत्पादों के विपणन को सुविधा देने के लिए। तो इसमें ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, कपास की फसल के बारे में सत्य कथन है। तो दोस्तों कपास की फसल के बारे में कौन सा इसमें सत्य कथन है वो अपने को बताना है। देखिए यहाँ पे देखिए, केंद्रीय परिवर्तित योजना सघन कपास विकास कार्यक्रम राज्य के 16 जिलों में चलाया जा रहा है, बिल्कुल सही है। केंद्रीय परिवर्तित योजना सघन कपास विकास कार्यक्रम राज्य के 16 जिलों में चलाया जा रहा है। आगे देखिए, कपास अर्धशुष्क जलवायु का पौधा है, बिल्कुल सही है।
आगे देखिए, कपास को स्थानीय भाषा में बनिया कहा जाता है, ये भी इसमें सही है। कपास की सर्वाधिक बुआई बांसवाड़ा में होती है, ये भी इसमें सही है। तो दोस्तों इसमें चारों ही कथन है वो सत्य है, तो अपना डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए 45 नंबर का प्रश्न है, किस राजपूत राजा ने हरिनाथ, सुंदरदास एवं जगन्नाथ जैसे विद्वानों को संरक्षण प्रदान किया था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों आमेर के महाराजा मान सिंह को। इसमें बी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, एकमात्र इतिहासकार जो हल्दी घाटी युद्ध के दौरान उपस्थित था तो वो कौन सा इतिहासकार था? वो था दोस्तों बदायूनी। सी नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा बदायूनी। नेक्स्ट है, आगे देखिए, किसानों द्वारा पारस्परिक सहयोग से कृषि कार्य करने की प्रथा मध्यकाल में क्या कहलाती थी? किसानों द्वारा पारस्परिक सहयोग से कृषि कार्य करने की प्रथा मध्यकाल में क्या कहलाती थी? तो दोस्तों ये कहलाती थी अंगवारो। क्या कहलाती थी? अंगवारो। तो इसका right answer B number option सही उत्तर अंगवारो। नेक्स्ट, मुस्लिम संत पीर मिठे साहब, मिठे साहब की दरगाह राजस्थान के किस दुर्ग में है? ये तो सभी को पता होगा दोस्तों। मीठे साहब की, मीठे साहब की जो दरगाह है वो दोस्तों गागरोन दुर्ग में है। कहाँ पर है? गागरोन दुर्ग झालावाड़ में। तो इसमें डी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, पृथ्वीराज तृतीय के दरबारी विद्वान कौन थे? पृथ्वीराज तृतीय के दरबारी विद्वान कौन थे? तो दोस्तों देखिए इसमें आशाधर, विश्वरूप, जनार्दन और वागीश्वर, ठीक है, ये सभी हैं, ये पृथ्वीराज तृतीय के दरबारी विद्वान थे। ठीक है, आपने दोस्तों विश्वरूप, वागीश्वर और जनार्दन पढ़ा होगा, ठीक है, तीन ही पढ़े होंगे, चौथा भी आपको याद रखना है आशाधर। ठीक है, तो अपना राइट आंसर क्या हो जाएगा इसमें? ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट आगे देखिए, कवि जोधराज का हम्मीर रासो व शंकर राव का भीम विलास किस बोली में लिखे गए हैं? कवि जोधराज का हम्मीर रासो व शंकर राव का भीष्म विलास किस बोली में लिखे गए हैं? तो राइट आंसर हो जाएगा इसका वो है अहिरवाटी में। डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय आवा के ठाकुर कुशाल सिंह को मेवाड़ के किस स्थान के सामंत ने अपने यहाँ शरण दी थी? अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय आवा के ठाकुर कुशाल सिंह को मेवाड़ के किस स्थान के सामंत ने अपने यहाँ शरण दी? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है कोठारिया। सी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा कोठारिया। नेक्स्ट है, मराठों ने पहली बार राजस्थान के आंतरिक मामलों में हस्तक्षेप किस रियासत में वह कब किया था? मराठों ने पहली बार राजस्थान के आंतरिक मामलों में हस्तक्षेप किस रियासत में वह कब किया था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें बूंदी में सत्रह सौ चौंतीस ईस्वी में किया था। बी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है तिरपन नंबर का प्रश्न है, इसमें देखिए किराड़ू मंदिर बाड़मेर के बारे में असत्य कथन का चुनाव करना है। असत्य कथन का अपने को इसमें चुनाव करना है कि कौन सा असत्य कथन है। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, यह मंदिर वीर रस, श्रृंगार रस, युद्ध नृत्य, कामशास्त्र इत्यादि की भाव भंगिमा युक्त मूर्तियां शिल्पकला की दृष्टि से अनूठी है। बिल्कुल सही बात है। आगे देखिए, कामशास्त्र की मूर्तियों के कारण किराड़ू को राजस्थान का खजुराहो कहा जाता है। बिल्कुल सही बात है। आगे देखिए दोस्तों, इसमें किराड़ू के विख्यात मंदिर बारहवीं शताब्दी में बने हुए हैं। ये दोस्तों अपना इसमें गलत हो जाएगा। देखिए बारहवीं शताब्दी यहाँ पर है वो दोस्तों गलत दे रखा है। और दोस्तों ये जो ग्यारहवीं शताब्दी में मंदिर है, ग्यारहवीं शताब्दी में मंदिरों का निर्माण हुआ था, तो यहाँ पे ये बारहवीं शताब्दी गलत दे रखा है। अगर यहाँ पे ग्यारहवीं शताब्दी होता तो मैं इसको सही मान लेता। ठीक है, आगे देखिए दोस्तों, इसमें ये अपना सी नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। ये अपना असत्य कथन है। ठीक है, चौथा देखिए, यहाँ का सोमेश्वर मंदिर शिल्पकला के विख्यात के लिए दोस्तों ये प्रसिद्ध है, बिल्कुल सही है। तो दोस्तों इसमें सी नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा क्योंकि ये अपना असत्य कथन है। आगे देखिए, तलवार की धार पर नाचना, कांच के टुकड़ों पर नाचना, जमीन के सॉरी जमीन से मुँह द्वारा रुमाल उठाना आदि किस नृत्य की विशेषता है? आदि किस नृत्य की विशेषता है? तो दोस्तों ये भवाई नृत्य की विशेषता है। डी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, हाथ से बने हुए सूती कपड़ों में लिप सूती कपड़े में लिपटी हुई मुद्राएं व गोल मंदिर के अवशेष किस सभ्यता स्थल से प्राप्त हुए हैं? तो ये प्राप्त हुए हैं दोस्तों कौन से सभ्यता स्थल से? तो बैराट से। ए नंबर का ऑप्शन सही उत्तर बैराट। नेक्स्ट आगे देखिए, निम्न को सुमेलित कीजिए। तो दोस्तों यहाँ पे अपने को क्या करना है, सुमेलित करना है। एक तरफ तो दोस्तों इसमें पंथ है, दूसरी तरफ प्रधान पीठ है, यानी कि कौन से संप्रदाय की प्रधान पीठ है वो कहाँ पर है। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, दादू पंथ, यहाँ पे दादू पंथ की जो प्रधान पीठ है वो दोस्तों नारायणा जयपुर में है। ठीक है, वल्लभ संप्रदाय की जो प्रधान पीठ है वो दोस्तों नाथ द्वारा राजसमंद में है। राम स्नेही संप्रदाय की जो प्रमुख पीठ है वो दोस्तों शाहपुरा भीलवाड़ा में है। और निम्बार्क संप्रदाय की जो प्रमुख पीठ है वो सलेमाबाद अजमेर में है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर चार तीन दो एक, चार तीन दो एक, तो इसमें ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। सत्तावन नंबर का प्रश्न इसमें देखिए, राजस्थान के राजाओं में कहाँ का शासक था? यहाँ पे देखिए, राजस्थान के राजाओं में कहाँ का शासक था जो अपनी सेना के साथ अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के संग्राम में अंग्रेजों की सहायता हेतु राज्य से बाहर सेना लेकर गया था? तो वो कौन था? वो तो आप सभी को पता है दोस्तों, सरदार सिंह था। और ये सरदार सिंह कहाँ का शासक था? तो दोस्तों ये बीकानेर का। ठीक है, तो अपना राइट आंसर क्या हो जाएगा इसमें? बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, राजपुताने के किस शासक ने सर्वप्रथम कन्यावध को रोकने का प्रयास किया? तो कन्यावध को रोकने का प्रयास है वो दोस्तों राव राम सिंह ने किया था, राव राम सिंह ने। तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। नेक्स्ट है, आगे देखिए 59 नंबर प्रश्न है, कांगड़ कांड का संबंध किस प्रजामंडल आंदोलन से है? कांगड़ कांड का संबंध किस प्रजामंडल आंदोलन से है? तो वो है दोस्तों बीकानेर प्रजामंडल से। सी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। एक देखिए दोस्तों वीडियो है वो बहुत कम लाइक करते हैं, एक बार सभी के सभी मित्र हैं वो वीडियो को लाइक कर दीजिए। बहुत ही अच्छा मॉडल पेपर है, परीक्षा तक मैं आपको करीबन 80 मॉडल पेपर करवाऊंगा। अगर आप देख सकते हैं खुद वैसे 80 इंटू अगर आप 150 करते हैं तो दोस्तों आपको करीबन बारह तेरह हज़ार क्वेश्चन है वो आपके पूरे सिलेबस के अनुसार तैयार हो जाएंगे। ठीक है, अगर आप रोजाना मेरे साथ में टेस्ट देते हैं तो। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें। एक बार सभी के सभी मित्र हैं वो फिर से मैं आपको बोल रहा हूँ वीडियो को लाइक कर दीजिए। आगे देखिए, महनत प्यारेलाल हत्याकांड का संबंध नहीं है, तो महनत प्यारेलाल हत्याकांड का संबंध है वो किससे नहीं है? तो वो है दोस्तों देखिए मोहनलाल जालोरी से इनका संबंध नहीं है, ठीक है, और महनत प्यारेलाल हत्याकांड से रामकरण, सोमदत्त लहरी और केसरी सिंह बारठ, ये तीनों है वो दोस्तों महनत प्यारेलाल हत्याकांड से संबंधित हैं। तो इसका राइट आंसर डी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा, मोहनलाल जालोरी इसका सही उत्तर। नेक्स्ट है, नवंबर 1941 में मेवाड़ प्रजामंडल के प्रथम वार्षिक अधिवेशन का उद्घाटन किसके द्वारा किया गया था? तो ये किया गया था दोस्तों आचार्य जे बी कृपलानी के द्वारा मेवाड़ प्रजामंडल का प्रथम वार्षिक अधिवेशन का उद्घाटन किया गया था। तो इसमें सी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए दोस्तों, इसमें बासठ नंबर का प्रश्न है, देखिए राजस्थान के एकीकरण प्रक्रिया के समय संयुक्त राजस्थान की वार्षिक आय कितनी थी? बहुत ही अच्छा प्रश्न पिछली बार पटवारी में भी पूछा गया था। राजस्थान के एकीकरण के समय संयुक्त राजस्थान की वार्षिक आय है वो कितनी थी? तो दोस्तों कितनी थी? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है इसमें तीन पॉइंट सोलह करोड़, तीन पॉइंट सोलह करोड़। और ये एक पॉइंट, सॉरी, एक सौ चौरासी लाख हैं ये दोस्तों मत्स्य संघ की आय थी। ठीक है, यहाँ पे तीन पॉइंट सोलह करोड़ ये राजस्थान यानी संयुक्त राजस्थान की वार्षिक आय थी। तो इसमें डी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, राजस्थान के अनुसार मुख्यमंत्री किया जाता है, तो मुख्यमंत्री नियुक्त किया जाता है किसके द्वारा? राज्यपाल के द्वारा मुख्यमंत्री नियुक्त किया जाता है। तो इसमें डी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, पटवारियों का निम्न में से कौन सा उत्तरदायित्व नहीं है? पटवारियों का निम्न में से कौन सा उत्तरदायित्व है वो नहीं है, वो देखिए कौन सा है, तो वो है दोस्तों देखिए भू अभिलेख संबंधी कार्य, राजस्व अभियानों का संचालन, अपने अधिकार क्षेत्र में अकाल रिपोर्ट प्रेषित करना। तो दोस्तों ये तीन तो पटवारियों के दोस्तों कार्य हैं। ठीक है, यहाँ पे तहसीलदार पर नियंत्रण रखना ये पटवारियों का कार्य नहीं है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? सी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है पैंसठ नंबर का प्रश्न, इसमें देखिए राजस्थान राज्य मानवाधिकार आयोग ने अपना कार्य करना कब से प्रारंभ किया था? तो दोस्तों कार्य करना कब से प्रारंभ किया था? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है देखिए कार्य करना तो मार्च 2000 से प्रारंभ किया था। ठीक है, और इसकी स्थापना हो गई थी दोस्तों उन्नीस सौ निन्यानवे में।
उन्नीस सौ निन्यानवे में स्थापना हो गई थी राज्य मानवाधिकार आयोग की और इन्होंने कार्य करना प्रारंभ है वो मार्च 2000 से किया था। तो इसका डी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। छियासठ नंबर का प्रश्न इसमें देखिए, सुमेलित कीजिए, एक तरफ अनुच्छेद है दूसरी तरफ प्रावधान है, यानी कि कौन सा अनुच्छेद में क्या प्रावधान दिए गए हैं ये अपने को बताना है। देखिए अनुच्छेद दो सौ तियालीस से लेके दो सौ इक्यावन तक, ठीक है, आपको दोस्तों पंचायतों से संबंधित जानकारी मिलेगी, ठीक है। और यहाँ पे देखिए अनुच्छेद दो सौ तियालीस कै, अनुच्छेद दो सौ तियालीस कै में क्या है? तो दोस्तों बहुत ही अच्छा प्रश्न है, आप इसको कह सकते हैं। दो सौ तियालीस कै में क्या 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 है, पंचायतों से संबंधित है ये सारे के सारे अनुच्छेद, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए दोस्तों अनुच्छेद दो सौ तियालीस कै, इसमें दोस्तों देखिए ग्राम सभा के बारे में बताया गया है। अनुच्छेद दो सौ तियालीस के में ग्राम सभा के बारे में बताया गया है, ठीक है। देखिए अनुच्छेद दो सौ तियालीस ग, ग में दोस्तों पंचायतों की संरचना के बारे में जानकारी मिलती है। अनुच्छेद दो सौ तियालीस ट, इसमें दोस्तों पंचायतों के लिए निर्वाचन की बात कही गई है। अनुच्छेद दो सौ तियालीस छः, तो दोस्तों इसमें क्या क्या किया गया है, तो पंचायतों की शक्तियों यानी कि पंचायतों की शक्तियां, प्राधिकार और उत्तरदायित्व है, ठीक है। तो ये आता है दोस्तों अनुच्छेदों में। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, एक तीन चार दो, एक तीन चार दो, एक तीन चार दो, यानी कि सी नंबर का ऑप्शन है वो अपना राइट आंसर हो जाएगा। आगे देखिए इसमें सिक्सटी सेवन नंबर प्रश्न है, राजस्थान राज्य उपभोक्ता संरक्षण आयोग के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? तो दोस्तों कौन थे, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें कौन थे, वो थे दोस्तों कृष्ण मल्लोडा। बी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। और ये जीके का अपना अंतिम प्रश्न है, राजस्थान सरकार द्वारा राजस्थान उच्च न्यायालय के नवनिर्मित भवन का उद्घाटन कहाँ किया गया? तो दोस्तों ये कहाँ पर किया गया, तो ये किया गया दोस्तों जोधपुर में। इसमें डी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। अभी तक दोस्तों अपन ने जो अड़सठ क्वेश्चन पढ़े हैं ये अपन ने जीके के क्वेश्चन पढ़े हैं, ठीक है। अब अपन पढ़ेंगे दोस्तों ग्यारह क्वेश्चन हैं वो इंग्लिश के और फिर ग्यारह क्वेश्चन हैं वो आ, हिंदी हिंदी के पढ़ेंगे। तो बाईस क्वेश्चन हो गए हिंदी और इंग्लिश के, तो अड़सठ और बाईस कितने होते हैं, तो दोस्तों वो होते हैं नब्बे, ठीक है। नब्बे क्वेश्चन तक तो अपन ये पढ़ेंगे। उसके बाद में दोस्तों अपन रीजनिंग, मैथ और लास्ट में जो पंद्रह क्वेश्चन है वो अपन कंप्यूटर के पढ़ेंगे, ठीक है। पूरा का पूरा सिलेबस है बहुत ही शानदार है, आपको मॉडल पेपर का टेस्ट है वो पूरा देना है। यहाँ पे देखिए दोस्तों क्या पूछा गया है, यहाँ पे देखिए most nearly the same in meaning, यानी कि समानार्थक शब्द अपने को बताना है, ठीक है। यहाँ पे देखिए दोस्तों मूवमेंट, मूवमेंट का मतलब क्या होता है, तभी आप इसका राइट आंसर दे सकते हैं। मूवमेंट का मतलब होता है स्मारक, क्या होता है, स्मारक, ठीक है, स्मारक।
अपने को समानार्थक शब्द बनाना है, बताना है, ठीक है। तो मूवमेंट का समानार्थक शब्द हो जाएगा दोस्तों मेमोरियल। मेमोरियल का भी मतलब क्या होता है? स्मारक। तो इसमें राइट आंसर डी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए दोस्तों, इसमें देखिए परवर्सी, तो यहाँ पे जो ये परवर्सी दे रखा है इसका मतलब क्या होता है? तो इसका मतलब होता है दोस्तों भ्रष्ट। क्या होता है? भ्रष्ट, भ्रष्ट या अपन दोषी भी इसको कह सकते हैं, ठीक है। अब इसका समानार्थक शब्द कौन सा हो जाएगा? तो वो है दोस्तों इसमें बताइए कौन सा, तो वो है दोस्तों इसमें नेफेरियम, सॉरी नेफेरियस, ठीक है, नेफेरियस। इसका मतलब भी क्या होता है दोस्तों? इस बेईमान, यानी कि ये भी दोषी होता है, बेईमान। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा नेफेरियस। तो इसका right answer B number option सही उत्तर। आगे देखिए 71 नंबर प्रश्न है, इसमें देखिए दोस्तों, देखिए इसमें आ, क्या दे रखा है, तो रिडिक्यूलस, रिडिक्यूलस दे रखा है। तो दोस्तों इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है दोस्तों हास्यपद। क्या होता है? हास्यपद, ठीक है, हास्यपद। जैसे अपन कोई जोक वगैरह करते हैं तो हास्यपद होता है ना, ठीक है। तो दोस्तों हास्यपद, ठीक है। और इसी का जो समानार्थक शब्द हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा इसमें एब्सर्ड, ठीक है, क्या हो जाएगा? एब्सर्ड। इसका भी मतलब क्या होता है दोस्तों? बेतुका, यानी कि हास्यपदी होगा। तो इसमें बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए इसमें अब दोस्तों यहाँ पे देखिए अपोजिट, यानी कि विलोम शब्द अपने को यहाँ पे बताना है, ठीक है। यहाँ पे देखिए दोस्तों 72 नंबर प्रश्न है बारबरियस, इसमें देखिए बारबरियस, तो इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है दोस्तों क्रूर। क्या हो जाएगा? क्रूर, ठीक है, क्रूर या असभ्य अपन इसको बोल सकते हैं, ठीक है। ठीक उसी प्रकार दोस्तों क्रूर और असभ्य किसको बोलते हैं? इसका सॉरी ये तो बोलते हैं बारबरियस को। अब इसका जो आ, जैसे बारबरियस को असभ्य अपन बोल सकते हैं, तो सभ्य किसको बोलेंगे? विलोम शब्द पूछा गया ना यहाँ पे। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए सिविलाइज्ड, सिविलाइज्ड का मतलब होता है दोस्तों सभ्य। क्या होता है? सभ्य, ठीक है। तो अपना सी नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा, ये इसका विलोम शब्द है सभ्य का, सॉरी बारबरियस का मतलब क्या होता है? असभ्य, और सिविलाइज्ड का सभ्य, ठीक है। तो इसमें सी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। आगे देखिए इसमें कैंडिड, यहाँ पे देखिए दोस्तों कैंडिड दे रखा है, इसका मतलब क्या होता है? तो इसका मतलब होता है दोस्तों स्पष्टवादी, ठीक है, यानी कि स्पष्ट आप इसको बोल सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए दोस्तों इसका कैंडिड का मतलब होता है स्पष्ट। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए, देखिए सेरेटिव, सेरेटिव का मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है रहस्यमयता, यानी कि रहस्य और स्पष्ट, ये दोनों विलोम शब्द हो गए। तो इसमें बी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए दोस्तों इसमें 73 नंबर प्रश्न है, यहाँ पे सॉरी 73 तो हो गया। अब दोस्तों अपने को एरर पहचानना है, ठीक है, 74, 75 और 76 में। तो यहाँ पे दोस्तों मैं आपको डायरेक्ट बता देता हूँ कि कौन से पार्ट में गलती होगी, आप ये देख लेना तीनों क्वेश्चन, ठीक है। फिर भी मैं आपको बता देता हूँ। देखिए यहाँ पे देखिए each of the student in the class यानी कि कंप्यूटर क्लास, ठीक है, each of the student in the computer class है, ठीक है। अब आगे देखिए has to type their own research paper in semester no error. तो इसमें चार ऑप्शन दिए गए हैं, इसमें से कौन से पार्ट में गलती है? तो दोस्तों इसमें पार्ट में कौन से में गलती हो जाएगी? तो इसमें सी पार्ट में है वो गलती हो जाएगी। कौन से में? Their own research paper in sorry paper this semester. तो इसमें इसका राइट आंसर सी नंबर का ऑप्शन हो जाएगा। आगे देखिए दोस्तों, ठीक उसी प्रकार मैं इसमें बता देता हूँ कौन से पार्ट में गलती होगी, डायरेक्ट बता देता हूँ, ठीक है, आप देख लेना इनमें से। इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों ये भी सी हो जाएगा, have been without some effect, ठीक है। और दोस्तों इसमें देखिए I used a pair of black trouser for a week, तो दोस्तों इसमें गलती हो जाएगी, वो हो जाएगी दोस्तों आई यूज्ड, यूज्ड गलत हो जाएगा इसमें, तो इसमें ए नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। अब दोस्तों ये अगला जो 77, 78 और 79 ये तीन क्वेश्चन आपको पैसेज से संबंधित देखने को मिलेंगे। तो दोस्तों ये पैसेज आप खुद पढ़ोगे तो दोस्तों सीधा सा राइट आंसर आपके पास में आ जाएगा, पैसेज पढ़ते ही आपके पास में आंसर आ जाएगा, ज़्यादा कुछ खास नहीं है, ठीक है। अब अपन चलते हैं दोस्तों हिंदी के अंदर। यहाँ पे देखिए स्वर संधि से निर्मित शब्द नहीं है, तो स्वर संधि से निर्मित शब्द नहीं है तो वो कौन सा नहीं है? तो वो है दोस्तों उत्थान, ठीक है, उत्थान। तो इसका राइट आंसर ये दोस्तों इसमें व्यंजन संधि का प्रयोग हुआ है, तो इसका राइट आंसर इसमें सी नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। आगे देखिए इसमें उद प्लस स्थान हो जाएगा इसका। आगे देखिए निम्न में से किस शब्द में प्र उपसर्ग का प्रयोग नहीं हुआ है? प्र उपसर्ग का प्रयोग है वो दोस्तों प्रत्यक्ष में नहीं हुआ है, ठीक है, तो इसमें प्रति प्लस एक्स हो जाएगा इसमें। तो दोस्तों इसमें प्रति उपसर्ग का प्रयोग हुआ है, प्र उपसर्ग का नहीं हुआ है, तो इसमें बी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए निम्न में से किस विकल्प में समास विग्रह सही नहीं है? तो समास विग्रह कौन से में सही नहीं है? तो यहाँ पे देखिए दोस्तों जलवायु, जल और वायु, ठीक है, यहाँ पे देखिए दशानन यानी कि दस है जो आनंद, ठीक है। देखिए सुत पुत्र, सुत का पुत्र, आजीवन यानी कि जीवन पर्यंत। यहाँ पे दोस्तों दशानन में दोस्तों इसका समास विग्रह गलत दे रखा है, ठीक है, ये बहुव्रीहि समास में आता है, यानी कि दस है आनंद जिसके अर्थात रावण है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। आगे देखिए इसमें हलाहल का विलोम शब्द होगा, हलाहल का विलोम शब्द है वो कौन सा होगा? तो दोस्तों इसमें विलोम शब्द हो जाएगा इसमें सुधा, क्या हो जाएगा? सुधा, ठीक है। आगे देखिए आदर्श शब्द का पर्यायवाची नहीं है, तो आदर्श शब्द का पर्यायवाची कौन सा नहीं है वो अपने को इसमें बताना है। तो देखिए दोस्तों यथार्थ है, ये इसका पर्यायवाची शब्द नहीं है, बाकी मानक, प्रतिनाम और प्रतिरूप, ठीक है, तो इसमें ए नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए 85 नंबर प्रश्न है, इसमें देखिए उपल उत्पल शब्द युग्म का सही अर्थ है, उपल उत्पल शब्द युग्म का सही अर्थ है वो क्या है? तो वो है दोस्तों पत्थर कमल, तो इसमें सी नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा पत्थर कमल। आगे देखिए वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध शब्द है, वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध शब्द है वो कौन सा है? तो वो है दोस्तों घनिष्ठ। तो इसमें बी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा, घनिष्ठ। आगे देखिए 87 नंबर प्रश्न, इसमें देखिए कामायनी के रचयिता जयशंकर प्रसाद हैं। कामायनी के रचयिता जयशंकर प्रसाद हैं। इस वाक्य में किस प्रकार की अशुद्धि है? इस वाक्य में किस प्रकार की अशुद्धि है? तो दोस्तों वो है वर्तनी संबंधी अशुद्धि है, कामायनी के रचयिता जयशंकर प्रसाद। ठीक है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इसमें वर्तनी की दृष्टि से दोस्तों ये अशुद्धि है। ठीक है, आगे देखिए इसमें सॉरी इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा? डी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। आगे देखिए, देखिए एडहोक शब्द के समानार्थक हिंदी परिभाषिक शब्द क्या हो जाएगा? तो दोस्तों इसका हो जाएगा एडहोक का मतलब तदर्थ। क्या हो जाएगा? तदर्थ। जो तदर्थ समितियां होती थी ना, ठीक है, तो वो तदर्थ का मतलब होता है एडहोक। ठीक है, आगे देखिए इसमें निम्न में से किस विकल्प में मुहावरे का भावार्थ गलत है? तो कौन से विकल्प में मुहावरे का भावार्थ है वो दोस्तों गलत दे रखा है। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों इसमें कन्नी काटना, कन्नी काटना, ठीक है, तो यहाँ पे देखिए पेच लड़ाकर पतंग काटना, ये दोस्तों अपना गलत हो जाएगा। कन्नी काटना मतलब पल्ला झाड़ना। ठीक है, देखिए कान खड़े होना, सतर्क हो जाना, पत्थर की लकीर, अमिटिया पक्की बात, सिर धुनना, पश्चाताप करना, तो अपना इसमें डी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए जिन खोजा तीन पाइया गहरे पानी पेट, लोकोक्ति का निकटतम सही अर्थ है। जिन खोजा तीन पाइया गहरे पानी पेट, लोकोक्ति का निकटतम सही अर्थ कौन सा है? तो वो है दोस्तों इसमें संकल्पशील व्यक्ति कठिन परिश्रम द्वारा लक्ष्य प्राप्त ही कर लेते हैं। तो इसमें सी नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। अब आ गए दोस्तों अपने क्वेश्चन मैथ और रीजनिंग के। ठीक है, अब दोस्तों अपन जो ये 45 क्वेश्चन आपको मैथ और रीजनिंग के पूछे जाएंगे परीक्षा के अंदर। ठीक है, यानी इक्यानवे से 135 तक अपन है वो दोस्तों क्वेश्चन करेंगे। वो कौन किसके क्वेश्चन करेंगे? रीजनिंग और मैथ के। ठीक है, अब यहाँ पे देखिए दोस्तों क्या पूछा गया है, यदि ए बी के 20% के बराबर है, ठीक है, ए बी के 20% के बराबर है, बी सी के 25% के बराबर है, तो सी का प्रतिशत ए के बराबर होगा। तो सी का प्रतिशत ए के बराबर होगा। तो दोस्तों देखिए यहाँ पे 20% यानी कि ए है वो अगर ए, ए है, ठीक है, ए है ये दोस्तों एक है, तो बी कितना होगा? तो दोस्तों बी होगा 5। ठीक है, यानी कि ए बी के 20% के बराबर है, यानी कि 5% है, ये तो सॉरी यहाँ पे जो 5 दे रखा है ये तो अपना 100% है। ठीक है, और 5 का 20% कितना हो जाएगा? तो हो जाएगा 1। ठीक है, अब देखिए आगे बी सी के 25% के बराबर है। अब यहाँ पे देखिए बी है वो सी के 25% के बराबर है, यानी कि सी है वो मान लो कि 4 है तो इसका 4 का 25% कितना होगा, तो वो होगा 1, यानी कि बी है वो एक एक और सी है वो दोस्तों 4 हो जाएगा। ठीक है, अब इतना तो आपको समझ में आया होगा। अब दोस्तों अपने को क्या करना है कि इनका जो अनुपात निकालना है। अब अनुपात में दोस्तों अपने को देखिए तीन अनुपात मिल गए हैं अपने को। देखिए यहाँ पे अब सबसे पहले अपन क्या लिखेंगे, ए अनुपात बी अनुपात सी। ठीक है, अब यहाँ पे देखिए शुरुआत में ए और बी का अनुपात कितना था, तो एक अनुपात पाँच, कितना था, एक अनुपात पाँच। ठीक है, उसके बाद में देखिए बी और सी का अनुपात कितना था, तो एक पाँच के नीचे एक लिखेंगे, ठीक है, एक अनुपात चार। ठीक है, अब दोस्तों अपन इसमें करेंगे तो यहाँ पे देखिए ये तो उससे मल्टीप्लाई हो जाएगा पाँच चौका बीस, यानी कि सी का अनुपात हो जाएगा बीस, ठीक है, और बी का हो जाएगा पाँच और ए का हो जाएगा एक। ठीक है, तो यहाँ पे दोस्तों एक अनुपात पाँच अनुपात बीस हो जाएगा। ठीक है, तो अब अपने को दोस्तों इसमें क्या करना है कि क्या पूछा है इसमें कि सी का प्रतिशत ए के बराबर होगा, तो सी का प्रतिशत ए के बराबर होगा तो दोस्तों वो होगा इसमें पाँच प्रतिशत के बराबर। ठीक है, तो इसका राइट आंसर इसमें सी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा, यानी कि एक बटे बीस इंटू सौ हो जाएगा। आगे देखिए इसमें नाइन्टी टू नंबर प्रश्न है, थोड़ा सा कलर चेंज कर लेते हैं, ठीक है, ये वाला ठीक रहेगा। अब देखिए राम अपने वेतन का चौदह प्रतिशत बचत करता है, जबकि श्याम अपने वेतन का बाईस प्रतिशत बचत करता है। यदि दोनों को बराबर वेतन मिलता है और श्याम पंद्रह सौ चालीस रुपए की बचत करता है तो राम कितने रुपए की बचत करता है। ज़्यादा कुछ खास नहीं है दोस्तों, सीधा सा है। यहाँ पे जो बाईस प्रतिशत है, ठीक है, यानी कि श्याम श्याम का वेतन का जो बाईस प्रतिशत है वो बचत करता है, यानी कि बाईस प्रतिशत कितना है, पंद्रह सौ चालीस। तो इस सीधा सा अपने को कुछ नहीं करना इसमें दोस्तों, आपको क्या करना है, देखिए बाईस प्रतिशत बराबर कितना हो जाएगा, पंद्रह सौ चालीस। तो अगर अपन सौ प्रतिशत निकालेंगे इसको तो दोस्तों अपन क्या करेंगे, तो पंद्रह सौ चालीस बटे बाईस इंटू सौ, ये अपन क्या कर लेंगे दोस्तों, ये अपन इसका सौ प्रतिशत निकाल लेंगे। सौ प्रतिशत कितना निकलेगा इसमें, तो दोस्तों सात हज़ार आ जाएगा। कितना आ जाएगा, सात हज़ार आ जाएगा। ठीक है, अब सात हज़ार पर तो दोस्तों क्या हो गया, इसमें टोटल वेतन हो गया। अब सात हज़ार का दोस्तों आप चौदह प्रतिशत निकाल लीजिए, दोनों का वेतन तो बराबर ही है, तो सात हज़ार का अगर चौदह प्रतिशत आप निकालते हैं तो देखिए दोस्तों डबल जीरो से डबल जीरो यानी कि सत्तर इंटू चौदह कर लीजिए। ठीक है, सत्तर इंटू चौदह करोगे तो दोस्तों कितना आ जाएगा, नौ सौ अस्सी, नौ सौ अस्सी रुपये बचत करता है। तो अपना इसमें बी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। आगे देखिए, एक गांव की वर्तमान जनसंख्या सिक्सटी सेवन थाउजेंड छः सौ, यानी कि दोस्तों सड़सठ हज़ार छः सौ रुपये है, ठीक है। यह चार प्रतिशत की दर से प्रतिवर्ष बढ़ रही है, तो दो वर्ष पहले गांव की जनसंख्या क्या थी? तो दो वर्ष पहले गांव की जनसंख्या है वो क्या थी, वो अपने को इसमें बताना है, ठीक है। अब इसमें ज़्यादा कुछ खास नहीं है, डायरेक्ट अगर अपन इसको करें तो यहाँ पे दो वर्ष पहले की बात पूछी गई है, तो दोस्तों देखिए सड़सठ हज़ार छः सौ लिख देंगे, सड़सठ हज़ार छः सौ इंटू दोस्तों पच्चीस बटे छब्बीस इंटू दोस्तों पच्चीस बटे छब्बीस, ठीक है, ये कर देंगे, अपना राइट आंसर आ जाएगा, सीधा सा है, ठीक है। तो इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा, तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है इसमें देखिए वैसे तो 104 होता है, ठीक है, तो अपन काट यानी कि सौ बटे एक सौ चार होता है, सौ बटे एक सौ चार, तो अपन सौ को काट लिए, चार बार कट गया पच्चीस से, और एक सौ चार को काटा चार बार तो छब्बीस से कट गया, ठीक है। तो वैसे ही अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा सीधा का सीधा। अगर अपन इसको काटेंगे पीटेंगे सड़सठ हज़ार छः सौ इंटू पच्चीस बटे छब्बीस इंटू पच्चीस बटे छब्बीस, तो अपना राइट आंसर आ जाएगा वो है दोस्तों बासठ हज़ार पाँच सौ, बासठ हज़ार पाँच सौ अपना राइट आंसर हो जाएगा, ए नंबर ऑप्शन सही उत्तर। आगे देखिए, एक दुकानदार अंकित मूल्य पर पाँच प्रतिशत की छूट देने के पश्चात दो सौ छियासठ रुपये प्रति साड़ी की दर से साड़ियाँ बेचता है। यदि वह छूट न देता तो उसे बारह प्रतिशत का लाभ होता। तो प्रत्येक साड़ी का लागत मूल्य ज्ञात करो। तो प्रत्येक साड़ी का लागत मूल्य अपने को यहाँ पे ज्ञात करना है, ज़्यादा कुछ खास नहीं है। एमआरपी दोस्तों अब सबसे पहले तो अपने को देखिए दो सौ छियासठ इंटू पाँच प्रतिशत की छूट देता है, तो दो सौ छियासठ इंटू सौ बटे पचानवे, यानी कि जो साड़ी थी वो कितने की थी, यहाँ पे पाँच परसेंट की छूट दे रहा है, तो यानी कि सौ प्रतिशत कितना होगा इसका, तो दोस्तों ये हो जाएगी दो सौ अस्सी रुपये की साड़ी। कितनी हो जाएगी, दो सौ अस्सी रुपये की साड़ी हो जाएगी, ठीक है। दो सौ अस्सी रुपये की साड़ी के अंदर पाँच परसेंट की छूट देके वो दो सौ छियासठ रुपये में बेच रहा है, ठीक है। अब देखिए दोस्तों अपने को यहाँ पे सीपी निकालना है, तो सीपी निकालेंगे तो देखिए यानी कि कॉस्ट प्राइस, तो यहाँ पे देखिए दोस्तों कितना आ गया दो सौ अस्सी, तो दो सौ अस्सी इंटू सौ बटे एक सौ बारह, यहाँ पे बारह प्रतिशत का लाभ है ना, तो दो सौ अस्सी इंटू सौ बटे एक सौ बारह, तो यहाँ पे दोस्तों अपना राइट आंसर निकल के आ जाएगा वो है दो सौ पचास। यानी कि दोस्तों प्रत्येक साड़ी का जो लागत मूल्य है वो कितना है, दो सौ पचास है। तो इसमें डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। 95 नंबर प्रश्न इसमें देखिए, यदि किसी वस्तु का लागत मूल्य उसके अंकित मूल्य का उसके अंकित मूल्य का पाँच बटा नौ प्रतिशत है, ठीक है, यानी कि पाँच बटा नौ है, उस वस्तु पर लाभ 20% लाभ होता है, तो छूट का प्रतिशत अपने को ज्ञात करना है। तो दोस्तों इसमें ज़्यादा कुछ खास नहीं है। यहाँ पे देखिए क्या पूछा है कि किसी वस्तु का लागत मूल्य उसके अंकित मूल्य का पाँच बटा नौ है, ठीक है, पाँच बटा नौ है, यानी कि एमआरपी कितना है तो दोस्तों इसमें नौ दे रखा है, ठीक है, और कॉस्ट प्राइस कितनी है तो दोस्तों वो है इसमें पाँच, ठीक है। अब देखिए दोस्तों यहाँ पे कि उस वस्तु पर 20% का क्या होता है, लाभ होता है, ठीक है, क्या होता है, लाभ। अब दोस्तों यहाँ पे देखिए कॉस्ट प्राइस है वो अपनी क्या हो जाएगी पाँच, तो 20% का लाभ होता है, यानी कि पाँच का 20% कितना हो जाएगा छः, यानी कि एमआरपी अपनी कितनी हो जाएगी नौ, और सेलिंग प्राइस कितनी हो जाएगी छः, और कॉस्ट प्राइस कितनी हो जाएगी पाँच, ठीक है। अब देखिए इन दोनों में डिफरेंस कितना है तो दोस्तों तीन का डिफरेंस है छः और नौ में, ठीक है। अब यहाँ पे दोस्तों अपने को छूट का प्रतिशत ज्ञात करना है, तो सीधा सा है तीन बटे नौ इंटू सौ, ठीक है। तो अपन काटा पेटी कर लेंगे तो दोस्तों कितना जाएगा साढ़े तैंतीस, सॉरी तैंतीस सही एक बटा तीन प्रतिशत, और यही अपना राइट आंसर हो जाएगा, डी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट नाइन्टी सिक्स नंबर प्रश्न है, एक व्यक्ति ने सैंतालीस हजार दो सौ रुपये में तीन गाय तथा आठ बकरियां खरीदी, इसके बदले में यदि वह आठ गाय और तीन बकरियां खरीदता तो उसे तिरपन हजार रुपये अधिक देने पड़ेंगे, तो एक गाय का मूल्य क्या होगा। तो एक गाय का अपने को मूल्य ज्ञात करना है। यहाँ पे देखिए दोस्तों, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे मैं गाय को तो बोल देता हूँ दोस्तों काऊ सी, और बकरी को बोल देता हूँ गोट, ठीक है जी। यानी कि दोस्तों थ्री सी यानी कि तीन गाय प्लस आठ गोट यानी कि बकरी, ठीक है, बराबर कितने हो गए दोस्तों सैंतालीस हजार दो सौ, ठीक है, सैंतालीस हजार सॉरी सैंतालीस हजार दो सौ, ठीक है। ये तो एक अपना समीकरण बन गया। दूसरा बनेगा दोस्तों इसमें आठ गाय प्लस तीन बकरी, तीन गोट यानी कि तीन बकरी बराबर। अब दोस्तों अपन क्या करेंगे इसमें, इसमें जोड़ देंगे किसको, ये सैंतालीस हजार दो सौ प्लस तिरपन हजार करेंगे तो दोस्तों कितना आ जाएगा, तो एक लाख दो सौ, तो बराबर एक लाख दो सौ यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है। अब ये दोनों समीकरण आ गए, ठीक है। अब दोस्तों अपने को क्या करना है, देखिए यहाँ पे दोस्तों समीकरण एक को तीन से एवं समीकरण दो को दोस्तों आठ से गुणा करने पर, सॉरी आठ से घटाने पर, यहाँ पे आठ गाय है ना, तो आठ से सॉरी आठ से गुणा करके दोस्तों घटाने पर दोस्तों यहाँ पर देखिए पचपन सी बराबर दोस्तों यानी कि कितना हो जाएगा, इसमें छः लाख साठ हज़ार हो जाएगा, ठीक है। और अब इसमें दोस्तों अपन देखिए इसका आ, क्या करेंगे, एक गाय का मूल्य, तो गाय है कितनी, तो दोस्तों आठ है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए अपना छियासठ हज़ार आ जाएगा, छियासठ हज़ार आ गया तो दोस्तों अब इसमें आ जाएगा बारह हज़ार, ठीक है, बारह हज़ार अपना राइट आंसर आ जाएगा, ठीक है, बारह हज़ार अपना इसमें राइट आंसर आ जाएगा, ठीक है। आगे देखिए दोस्तों इसमें सत्तानवे नंबर प्रश्न है। यहाँ पे देखिए व्यक्ति जब एक टीवी सेट को नौ हज़ार चार सौ रुपये में बेचता है तब उसे एक निश्चित राशि की हानि होती है, और जब वह दूसरे टीवी सेट को दस हज़ार छः सौ रुपये में बेचता है तो उसे पिछली हानि से दोगुना लाभ होता है। यदि टीवी यदि दोनों टीवी का कम मूल्य समान यानी कि क्रम मूल्य क्रम मूल्य समान है तो टीवी का क्रम मूल्य ज्ञात करो। तो टीवी का क्रम मूल्य अपने को इसमें ज्ञात करना है, ठीक है। देखिए यहाँ पे कितना दे रखा है, नौ हज़ार चार सौ प्लस एक्स बराबर दस हज़ार छः सौ माइनस टू एक्स, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों थ्री एक्स बराबर इन दोनों को घटा देंगे, दस हज़ार छः सौ में से नौ हज़ार चार सौ गए तो कितने बच गए, तो थ्री एक्स बराबर बारह सौ बच गए, यानी कि एक्स बराबर कितना हो गया चार सौ, ठीक है। और दोस्तों नौ हज़ार चार सौ में अगर अपन चार सौ रुपये जोड़ देंगे तो अपना राइट आंसर आ जाएगा नौ हज़ार आठ सौ रुपये, ए नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है आगे देखिए, एक कक्षा के छह विद्यार्थियों का औसत वजन पचास किलो है, तो यहाँ पे देखिए पचास इंटू छः कर दीजिए, सीधा सा है, ठीक है, पचास इंटू छः तो कितना हो गया तीन सौ। अब देखिए दो विद्यार्थियों का औसत वजन इक्यावन के जी है, तो इक्यावन इंटू दो करोगे तो दोस्तों कितना हो जाएगा एक सौ दो के जी। तथा दो विद्यार्थियों जिनका औसत है वो पचपन के जी है, तो पचपन और पचपन एक सौ दस, ठीक है, एक सौ दस। देखिए कक्षा में शामिल हो जाते हैं, ठीक है। तो सभी विद्यार्थियों का औसत वजन है वो अपने को ज्ञात करना है। तो सभी विद्यार्थियों का दोस्तों अपने को औसत वजन है वो इसमें अपने को ज्ञात करना है। तो देखिए दो विद्यार्थियों का औसत वजन इक्यावन के जी और दो और विद्यार्थियों का औसत वजन है वो दोस्तों पचपन के जी हो जाएगा। तो सीधा सा है, यानी कि यहाँ पे 300 प्लस अपने को 102 प्लस 110 करना होगा, तो यानी कि 512 हो जाएगा। कितना हो जाएगा 512। और 512 के अंदर दोस्तों अपन 10 का भाग देंगे, यानी कि छः विद्यार्थी तो अपने पास पहले से थे, चार विद्यार्थी नए ऐड हुए हैं, तो 512 में अगर अपन 10 का भाग दे देते हैं तो दोस्तों कितना जाएगा इक्यावन पॉइंट दो, और यही अपना राइट आंसर हो जाएगा, इक्यावन पॉइंट दो है, ये औसत वजन आ जाएगा। आगे देखिए निन्यानवे नंबर का प्रश्न, यहाँ पे देखिए देखिए चौदह छात्रों का औसत अंक इकहत्तर है। बाद में यह पाया गया कि एक छात्र के अंक की गलती से छप्पन के स्थान पर बयालीस लिख दिया गया और एक अन्य विद्यार्थी के अंक को बत्तीसवें स्थान पर चौहत्तर लिख दिया गया। तो सही औसत है वो अपने को इसमें ज्ञात करना है। तो सही औसत है वो अपने को इसमें ज्ञात करना है। तो दोस्तों इसमें देखिए सही औसत निकालेंगे अपन, तो देखिए यहाँ पे इकहत्तर, ठीक है, तो सबसे पहले अपन लिखेंगे सही औसत बराबर है इकहत्तर प्लस, अब यहाँ पे क्या लिखा है कि छप्पन के स्थान पर बयालीस लिख दिया, यानी कि छप्पन माइनस बयालीस ब्रैकेट बंद, फिर प्लस, अब यहाँ पे क्या लिखा है कि बत्तीस के स्थान पर चौहत्तर लिख दिया, तो बत्तीस माइनस चौहत्तर, ठीक है, ब्रैकेट बंद, बटे दोस्तों कुल छात्र कितने हैं, तो दोस्तों चौदह छात्र हैं, ठीक है। सीधा सा है, यहाँ पे माइनस करके माइनस कर दीजिए तो अपना सीधा सा राइट आंसर आ जाएगा, वो है दोस्तों सिक्सटी नाइन राइट आंसर आ जाएगा। कितना आ जाएगा, सिक्सटी नाइन। तो अपना इसमें डी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। आगे देखिए इसमें सौ नंबर का प्रश्न है, किसी परीक्षा में एक सौ बीस छात्रों का प्राप्तांक और यानी कि औसत प्राप्तांक है वो दोस्तों कितना है, पैंतीस। तो क्या करना है, सीधा सा है, यहाँ पे देखिए पैंतीस है, ठीक है। यदि उत्तीर्ण छात्रों का औसत उनचालीस है तथा अनुत्तीर्ण छात्रों का औसत पंद्रह है तो उत्तीर्ण छात्रों की संख्या ज्ञात कीजिए। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए उत्तीर्ण और अनुत्तीर्ण लिख लीजिए यहाँ पे, ठीक है, यानी कि पास और फेल यहाँ पे लिख लीजिए, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए उत्तीर्ण तो यानी कि पास कितने हैं, तो दोस्तों औसत कितना है उनचालीस, और फेल का औसत कितना है तो दोस्तों वो है पंद्रह, और कुल औसत कितना है तो कुल है दोस्तों इसमें पैंतीस, कुल कितना है पैंतीस, ठीक है। अब दोस्तों देखिए इनमें से कितने का गैप हो रहा है, तो इनमें हो रहा है चार का गैप, और इसमें इसमें दोस्तों बीस का गैप हो रहा है, ठीक है। अब यहाँ पे आ गया दोस्तों बीस और चार, ठीक है, बीस और चार, ठीक है। तो यानी कि दोस्तों बीस तो हो गया अपना इसमें, देखिए बीस हो गया, ठीक है। अब बीस इन अब यहाँ पे बीस और चार आ गया। अब ये कट रहे हैं क्या, बिल्कुल कट रहे हैं, चार से कट रहे हैं, तो ये एक है और ये कट गया दोस्तों चार, सॉरी पाँच बार, यानी कि पाँच अनुपात एक आ गया, ठीक है, पाँच अनुपात एक आ गया। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों अपने को उत्तीर्ण छात्रों की संख्या ज्ञात करनी है। तो उत्तीर्ण छात्रों की संख्या है वो सीधा सा है भाई, सौ छात्र हैं वो उत्तीर्ण हैं, तो बीस छात्र हैं वो उसमें क्या है, फेल हैं, ठीक है। तो अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा सौ, तो इसमें ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए इसमें ए अनुपात बी बराबर एक बटा दो अनुपात तीन बटा आठ है, ठीक है। फिर बी अनुपात सी दे रखा है एक बटा तीन अनुपात पाँच बटा नौ, और सी अनुपात डी दे रखा है पाँच बटे छः अनुपात तीन बटा चार।
ए बी सी डी निकालना है अपने को, ठीक है, अनुपात तो सीधा सा आप निकाल सकते हैं, ज़्यादा कुछ खास नहीं है। ए बी सी डी लिख के और दोस्तों उनके आगे ऊपर नीचे क्रम में आ जाएंगे। पहले तो इनको सेट करना होगा, ठीक है, और सेट करने के बाद में दोस्तों इनका अनुपात आसानी से आ जाएगा। वैसे मैंने अभी थोड़ी देर पहले बताया था अनुपात कैसे निकालते हैं, वो वाला ही वो वाला ही सीन होगा इसमें भी। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आठ अनुपात छः अनुपात दस अनुपात नौ, सी नंबर का ऑप्शन इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए इसमें 102 नंबर का प्रश्न है, ए बी और सी की आय सात अनुपात नौ अनुपात बारह के अनुपात में है, उनके खर्चों का अनुपात आठ अनुपात नौ अनुपात पंद्रह है। यदि ए अपनी आय का एक बटा चारवा हिस्सा बचत करता है तो ए बी और सी की बचत का अनुपात है वो अपने कुछ में ज्ञात करना है। तो यहाँ पे दोस्तों ज़्यादा कुछ खास नहीं है, सीधा सा मैं आपको बता देता हूँ, एक दो प्रश्न है वो आप सोल्व कर लेना, ठीक है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा छप्पन अनुपात निन्यानवे अनुपात सिक्सटी नाइन। तो अपना इसमें ए नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए इसमें चार हजार रुपये की राशि दो हिस्सों में कर्ज में दी जाती है, एक भाग आठ प्रतिशत साधारण ब्याज पे और दूसरा भाग है वो दस प्रतिशत साधारण ब्याज पे। यदि वार्षिक ब्याज है वो तीन सौ बावन रुपये हो तो बताइए कि राशि आठ प्रतिशत साधारण ब्याज की दर से दर पर कर्ज दी गई थी, तो कितनी राशि आठ प्रतिशत साधारण ब्याज की दर दर से कर्ज दी गई थी। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों अपने को क्या करना होगा। तो यहाँ पर देखिए सीधा सा अगर मैं बोलूँ कि यहाँ पे कितना, देखिए आठ प्रतिशत साधारण ब्याज और दस प्रतिशत साधारण ब्याज, ठीक है, कितना हो गया अट्ठारह, ठीक है, कितना हो गया अट्ठारह प्रतिशत। अब ये तीन सौ बावन में आप अट्ठारह का भाग दे दीजिए, अट्ठारह का भाग दोगे तो दोस्तों इसमें एक प्रतिशत आ जाएगा, ठीक है, और आप खुद निकाल सकते हैं एक प्रतिशत बराबर आ जाएगा तो आप सौ प्रतिशत निकाल लीजिएगा, ठीक है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें कितना, तो वो है दोस्तों बाईस सौ, बाईस सौ और अट्ठारह सौ रुपये इसमें दिए गए थे ब्याज पे। तो इसका राइट आंसर इसमें बी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। आगे देखिए कोई धनराशि चक्रवृद्धि ब्याज से तीन वर्षों में चौबीस सौ, चार वर्षों में पच्चीस सौ बीस हो जाती है, तो वार्षिक दर क्या है, तो वार्षिक दर है वो क्या है। तो यहाँ पे दोस्तों वार्षिक दर पूछा गया है, तो इसमें ज़्यादा कुछ खास नहीं है, यहाँ पे देखिए सीधा सा पूछा गया है। देखिए तीन वर्षों में चौबीस सौ, तो यानी कि एक वर्ष में कितना हो गया, तो दोस्तों एक सौ बीस रुपये, एक वर्ष में एक सौ बीस है, ठीक है। तो दोस्तों सीधा सा अपना राइट आंसर हो जाएगा जो दर है, यहाँ पे देखिए दर है वो दोस्तों आ, कितनी हो जाएगी, दर पूछा गया है यहाँ पे, तो देखिए एक सौ बीस आ गया और एक सौ बीस बटे चौबीस सौ इंटू सौ कर दीजिए तो सीधा सा आ जाएगा पाँच प्रतिशत। तो अपना इसमें ए नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए इसमें देखिए कोई धनराशि चक्रवृद्धि ब्याज के तीन वर्षों में चौबीस सौ और चार वर्षों में पच्चीस सौ बीस हो जाती है, ये तो मैंने बता ही दिया पाँच प्रतिशत। आगे देखिए इसमें बारह हज़ार तीन सौ की राशि का ऋण पाँच प्रतिशत वार्षिक चक्रवृद्धि ब्याज की दर से हर वर्ष के अंत में दो समान किस्तों में चुकाना है, तो प्रत्येक किस्त की राशि ज्ञात कीजिए। तो प्रत्येक किस्त की अपने को राशि ज्ञात करनी है। तो दोस्तों देखिए प्रत्येक किस्त की राशि हो जाएगी इसमें छः हज़ार छः सौ पंद्रह, छः हज़ार छः सौ पंद्रह हो जाएगी। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है इसमें बी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। आगे देखिए इसमें छियासठ नंबर का प्रश्न है। देखिए किसी आयत का क्षेत्रफल वर्ग के क्षेत्रफल का तीन गुना है, आयत की लंबाई बीस सेमी और चौड़ाई है, चौड़ाई वर्ग की भुजा की तीन बटा दो गुना है, तो वर्ग की भुजा ज्ञात करें। तो वर्ग की भुजा अपने को ज्ञात करना है। तो दोस्तों एल इंटू बी बराबर three into S into S, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों सीधा सा है दस सेमी राइट आंसर आ जाएगा अपना, ठीक है। ए नंबर ऑप्शन सही उत्तर। ये प्रश्न आप कर लेना आसानी से। आगे देखिए इसमें एक सौ सात नंबर प्रश्न है, किसी समचतुर्भुज का क्षेत्रफल 150 सेमी स्क्वायर तथा एक विकर्ण की लंबाई 10 सेमी है, तो दूसरे विकर्ण की लंबाई ज्ञात कीजिए। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों इसका सूत्र हो जाएगा दोस्तों समचतुर्भुज का क्षेत्रफल एक बटा दो into D one into D two, ठीक है, यानी कि दोस्तों 150 बराबर एक बटा दो into D into sorry दस इंटू डी टू, ठीक है। तो डी टू बराबर कितना हो जाएगा दोस्तों, वो हो जाएगा तीस। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इसमें तीस सेमी। नेक्स्ट आगे देखिए किसी घनाभ की लंबाई चौड़ाई और ऊंचाई का योग 24 सेमी तथा विकर्ण की लंबाई 15 सेमी है, तो संपूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। तो संपूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल अपने को इसमें ज्ञात करना है। दोस्तों सूत्र आप सभी को पता है, संपूर्ण पृष्ठ का सूत्र क्या होता है कि two bracket L B plus B H plus H L, ठीक है, ये सूत्र होता है, ये आप आसानी से निकाल सकते हो। तो इसका राइट आंसर मैं बता देता हूँ तीन सौ इक्यावन सेमी होगा। ये प्रश्न भी आप कर लेना, एक लोहे के गेंद जिसका व्यास चौदह सेमी है, ठीक है। इसका मैं आपको डायरेक्ट आंसर बता रहा हूँ, इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, इसमें सूत्र लगेगा देखिए पाई आर क्यूब, ठीक है, सॉरी चार बटा तीन पाई आर क्यूब का सूत्र लगेगा। तो चार बटा तीन पाई आर क्यूब बराबर पाई आर स्क्वायर इंटू सात बटे तीन, ठीक है, ये लगेगा इसमें दो दो सूत्र लगेंगे, ठीक है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा अट्ठाईस सेमी, बी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। यह गोले से संबंधित अर्धगोले का इसमें सूत्र लगेगा, ठीक है, और इसमें अर्धगोले और शंकु दोनों का इसमें सूत्र लगेगा, ठीक है, एक तो अर्धगोले का आयतन प्लस शंकु का आयतन, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दो सौ छियासठ सेमी, ठीक है, डी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। अब अपन रीजनिंग के क्वेश्चन करेंगे। देखिए जो पंद्रह क्वेश्चन है वो आपको दोस्तों इसमें किसके मिलेंगे, मैथ के क्वेश्चन मिलेंगे, पंद्रह क्वेश्चन ही परीक्षा में पूछे जाएंगे पटवारी के अंदर। और फिर आ गई दोस्तों अपनी रीजनिंग। रीजनिंग में देखिए सम्मेलन, अध्यक्ष, समाचार पत्र, ठीक है, तो यहाँ पे देखिए जिस प्रकार सम्मेलन में अध्यक्ष होता है और समाचार पत्र में क्या होता है, समाचार पत्र में दोस्तों संपादक होता है। आगे देखिए सुझाव, आदेश, सुझाव, एक तो सुझाव होता है, एक आदेश देना, ठीक उसी प्रकार दोस्तों मुस्कान गंभीर, इसका राइट आंसर होगा बी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। आगे देखिए सात बावन सत्रह, आगे क्या होगा, तो देखिए सात का स्क्वायर प्लस तीन, सात का स्क्वायर प्लस तीन, ठीक उसी प्रकार सत्रह का स्क्वायर प्लस तीन, तो सत्रह का स्क्वायर कितना हो जाएगा two eighty nine, two eighty nine plus two sorry three, तो कितना हो जाएगा two ninety two, B number का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। यहाँ पे देखिए D A R A D A R I N G, ठीक है, और इसको लिखा गया है दोस्तों F C T K P I लिखा गया है, तो ब्राइट को क्या लिखा जाएगा, तो दोस्तों सभी अक्षरों के अंदर क्या किया गया है, प्लस तीन किया गया है, ठीक है, तो जैसे सॉरी प्लस दो किया गया है, डी में दो जोड़ा तो ई एफ, ठीक है, एफ आ गया। ठीक उसी प्रकार बी के अंदर अगर अपन दो जोड़ें तो डी आ जाएगा, आर में अगर दो जोड़ें तो एस टी, ठीक है, टी आ गया, आई में दो जोड़ें तो जे के के आ गया, तो किस में है डी टी के, किस में है, तो डी टी के ये रहा, यानी कि सभी अक्षरों में दो दो जोड़ना है। ए नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए प्रश्न में दिए गए विकल्पों में से विषम शब्द को ज्ञात कीजिए। विषम शब्द को अपने को इसमें ज्ञात करना है, तो यहाँ पे देखिए दोस्तों साइटोलॉजी एंड एंटोमोलॉजी, बैक्टीरियोलॉजी, ठीक है, ये अध्ययन से संबंधित है। यहाँ पे देखिए एकूस्टिकुस कस, ठीक है, ये अपना इसमें गलत दे रखा है, इसमें सी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा, विषम है ये। आगे देखिए सोलह नंबर का प्रश्न है, यहाँ पे देखिए निम्नलिखित प्रश्न में निकट निकट अक्षरों के बीच छोड़े गए अक्षरों की संख्या एक बढ़ जाती है, निम्नलिखित में से किस अक्षर श्रृंखला में यह नियम का पालन किया गया है। तो यहाँ पे ये जो नियम का पालन है ये दोस्तों इसमें देखिए आपको एक ऐसा मिलेगा जिसमें संख्या है बढ़ रही है, यानी कि दो का गए, फिर तीन का गए, फिर चार का गए, फिर पाँच का गए, फिर छः का गए, फिर सात का गए। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों आई, जे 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 के अंदर जे दस नंबर पे, उसके बाद में जे के एल, ये इसमें दो का गैप है, फिर दोस्तों आगे तीन का गैप, फिर आगे चार का गैप, फिर आगे पाँच का गैप, फिर छः का गैप, फिर सात का गैप, ठीक है। तो अपना इसमें डी नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। इसमें गैप है वो लगातार बढ़ रहा है। आगे देखिए, अंग्रेजी वर्णमाला के दोनों दोनों अर्धांशों को विपरीत क्रम में लिखने पर बाएं से सत्रहवें अक्षर के बाएं दूसरा अक्षर क्या होगा? तो दोस्तों यहाँ पे देखिए बाएं से सत्रहवां के बाएं दूसरा, तो सत्रह में से दो माइनस कर दीजिए, कितना जाएगा पंद्रहवा अक्षर। और दोस्तों यहाँ पे देखिए पंद्रहवा आ गया, बाएं से पंद्रहवा, ठीक है। और यहाँ पे पंद्रह माइनस तेरह बराबर दो, यानी कि बी को विलोम हो जाएगा दोस्तों इसमें वाई, ठीक है। तो यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है इसमें आ, सी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर, ठीक है। अर्धांश मतलब तेरह, दो अर्धांश हैं तो तेरह दूनी छब्बीस हो जाएगा, तेरह मैंने इसलिए माइनस किया है। आगे देखिए, अक्षरों का कौन सा समूह है खाली स्थानों पर क्रमवार रखने से दी गई अक्षर श्रृंखला को पूरा करेगा। यहाँ पे देखिए दोस्तों क्या किसको पूरा करेगा, इसमें तीन वो बनेंगे, चार चार के समूह है। एक तो बनेगा दोस्तों इसमें अब्बा, ए डबल बी ए, ठीक है। दूसरा बनेगा दोस्तों इसमें सी डबल सी सी, तीसरा बनेगा इसमें ई डबल एफ ई, ठीक है, ये बनेगा इसमें। तो इसका मैं आपको डायरेक्ट राइट आंसर बता देता हूँ, सी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। देखिए ये प्रश्न काफ़ी बार परीक्षा में पूछा जाता है, बारह छत्तीस एक सौ आठ, ठीक है। बारह को तीन से मल्टीप्लाई किया छत्तीस, और छत्तीस को दोस्तों तीन से मल्टीप्लाई किया तो कितने आ गए एक सौ आठ, ठीक है। उसी प्रकार दोस्तों यहाँ पे देखिए तीन तीन नौ और नौ तीन सत्ताईस, तो इसमें बी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। दोनों सेम हो रहे हैं इसमें। आगे देखिए इसमें देखिए यहाँ पे कम्युनिकेशन शब्द दे रखा है, इसमें इस कम्युनिकेशन शब्द में से कौन सा एक शब्द है वो आ, इसका प्रयोग करके बनाया जा सकता है। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों कम्युनिकेशन शब्द में देखिए action, action A C T I O N, action शब्द है वो इस कम्युनिकेशन में से बन रहा है, तो इसमें सी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। आगे देखिए दोस्तों इसमें देखिए रिजू रिवू का परिचय अपने पिता की पत्नी के एकमात्र भाई के पुत्र के रूप में कराता है। रिवू रिजू से किस प्रकार संबंधित है? देखिए रिवू यहाँ पे रिजू रिवू का परिचय अपने पिता की पत्नी के एकमात्र भाई के पुत्र के रूप में कराता है, यानी सीधा सा हो गया यहाँ पे मामेरा भाई हो गया, क्या हो जाएगा ममेरा भाई। तो अपना राइट आंसर इसमें बी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए पांच मकान ओ ए एस सी बी एक पंक्ति में स्थित है, ओ दाईं ओर, ठीक है, ओ दाईं ओर, है ए के, ए के दाईं ओर है ओ, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए ए के दाईं ओर हो गया ए और एस के, यानी कि ओ दाईं ओर है ए के और बाईं ओर है ओ के, यानी कि ओ इसमें क्या आ गया, बीच में आ गया, ए और एस के बीच में, ठीक है। अब देखिए ए दाईं ओर है, ए दाईं ओर है सी के, ए दाईं ओर है सी के, यानी कि ये इधर सी आ गया। अब अपने पास बचा क्या, तो दोस्तों इसमें बचा अपने पास में बी, तो बी आ जाएगा इधर, ठीक है। यानी कि यहाँ पे देखिए बी दाईं ओर है एस के, बी दाईं ओर है एस के, तो अपना इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा, कौन सा मकान बीच में स्थित है, तो दोस्तों ओ मकान है वो बीच में स्थित है। आगे देखिए यहाँ पे दिल्ली को कूट भाषा में दोस्तों तिहत्तर पाँच सौ इक्यावन और कलकत्ता को दोस्तों ये लिखा गया है, तो उसी कूट भाषा में दोस्तों C A L I C O T को लिखा जाएगा। तो यहाँ पे देखिए सी का कोड क्या है, आठ है। सभी अक्षरों का अलग अलग कोड है दिल्ली और कलकत्ता में, उसी में से भी बनाया गया है दोस्तों ये कालीकट, ठीक है, उसी में से बनाया गया है कालीकट शब्द दिल्ली और कलकत्ता में से ही। तो सबके अक्षर के अलग अलग अक्षर कोड हैं, तो सीधा सा है, जैसे देख देख के डायरेक्ट उनके अक्षर लिखते जाओ, राइट आंसर आ जाएगा अपना। वो है इसमें दोस्तों बी नंबर का, डी नंबर का ऑप्शन है, वो बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। आगे देखिए दोस्तों इसमें 124 नंबर प्रश्न है, कुछ समीकरण एक विशेष प्रणाली के आधार पर हल किए गए हैं, उसी आधार पर दोस्तों इनको अनुत्तीर्ण समीकरण का सही उत्तर ज्ञात करना है। यहाँ पे देखिए छप्पन इंटू ग्यारह बराबर नौ दे रखा है, छप्पन इंटू ग्यारह बराबर नौ दे रखा है। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों सीधा सा कुछ नहीं है, यहाँ पे पाँच प्लस छः, छप्पन के अंदर दोस्तों अलग अलग कर दीजिए इनको, पाँच प्लस छः कितने होते हैं ग्यारह, ठीक है, एक और एक, एक और एक कितने होते हैं दो, तो ग्यारह में से दो गए तो कितने हो गए नौ। ठीक उसी प्रकार दोस्तों यहाँ पे देखिए अपने सतहत्तर में भी ऐसे एटी सेवन इंटू सतहत्तर में भी अपने को यही करना है। देखिए आठ और सात कितने होते हैं पंद्रह, पंद्रह माइनस सात और सात कितने होते हैं चौदह, पंद्रह में से चौदह गए तो कितने, तो एक, तो अपना इसमें बी नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। यहाँ पे ये 25 नंबर का प्रश्न है, इसमें आप देखिए 28 कैसे आएंगे, इसमें यहाँ पे कौन कौन से निशान लगेंगे, तो दोस्तों सीधा सा मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले तो यहाँ पे इंटू का निशान लगना चाहिए, क्योंकि छः इंटू दो आठ होगा, फिर यहाँ पे भाग का निशान लगेगा, तो आठ में दो का भाग दिया तो कितने बच गए दो, फिर दो, नहीं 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 नहीं, नहीं इसमें कौन सा लगेगा, तो देखिए दोस्तों इसमें लगेगा छः, ये लगेगा, ठीक है, डी वाला निशान लगेगा इसमें, तो छः भाग दो तो दिया तो कितना बच गया, तो इसमें तीन बच गया, ठीक है। अब यहाँ पे तीन प्लस चार इंटू सात, तो सात चौका अट्ठाईस, कितना हो गया सात चौका अट्ठाईस, और अट्ठाईस प्लस दोस्तों कितना अट्ठाईस सात चौका है अट्ठाईस, इधर भाग दिया तीन, तो यानी कि तीन प्लस अट्ठाईस माइनस तीन, देखिए छः भाग दो प्लस चार इंटू सात माइनस तीन, ठीक है, सात चौका अट्ठाईस और तीन ये हो गया, ठीक है, अट्ठाईस और तीन इकतीस और माइनस तीन ये रहा, तो इकतीस में से तीन गए तो अट्ठाईस, यानी कि बिल्कुल सही है, अट्ठाईस बराबर अट्ठाईस आ जाएगा, डी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, राजू अस्सी मीटर दक्षिण की ओर चला, फिर वह दोस्तों दाईं ओर घुमा और सौ मीटर चला, फिर वह दाईं ओर मुड़ा और दोस्तों पचास मीटर चला, ठीक है, पचास मीटर चला, पचास मीटर चला, अंत में वह बाईं ओर पैंतालीस डिग्री के कोण पर घुमा, तो यानी कि पैंतालीस डिग्री के कोण पर ये घुमा इधर, ठीक है, पैंतालीस डिग्री के कोण में किधर घुमा, इधर। अंतिम स्थिति में वह किस दिशा में जा रहा है, तो दोस्तों ये जा रहा है, ये कौन सी उत्तर पश्चिम दिशा होगी, तो अपना राइट आंसर हो जाएगा इसमें उत्तर पश्चिम, ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। नेक्स्ट है, आगे देखिए यहाँ पे सबके कोड अलग अलग दे रखे हैं। एक निश्चित कोड में दोस्तों सात सौ पचासी का अर्थ है school is over, match is over का अर्थ है दो सौ पचहत्तर और स्कूल मैच का कोड है अट्ठाईस। तो यहाँ पे मैच का कोड क्या हो जाएगा, मैच का कोड देखिए इनमें से कौन सा कॉमन अक्षर हो जाएगा, कॉमन संख्या कौन सी हो जाएगी। देखिए मैच is over में दो सौ पचहत्तर दे रखा है, ठीक है, और स्कूल मैच में अट्ठाईस दे रखा है। अब दो सौ पचहत्तर और अट्ठाईस में से कौन सा अक्षर कॉमन है, तो यहाँ पे अक्षर आपको दो दिख रहा है, ये कॉमन है, तो मैच का कोड भी यही हो जाएगा। मैच दोनों में है, मैच is over और स्कूल मैच में, तो इसका ए नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। आगे देखिए दोस्तों, इसमें देखिए A G M S B H N T और सी आई ओ यू दे रखा है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए A B C D, D D से शुरू होगा यहाँ पे, ठीक है। यहाँ पे देखिए ए बी सी और फिर डी आएगा, फिर जी एच आई जे, तो डी जे, डी जे किसमें है, ये रहा, तो इसमें सी नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। कुछ नहीं करना, एक एक बढ़ाना है। आगे देखिए दस बारह बत्तीस चौंतीस चौवन छप्पन, आगे क्या आएगा, तो यहाँ पे देखिए दोस्तों दस में दो जोड़े बारह प्लस बीस जोड़े बत्तीस, फिर प्लस दो जोड़े चौंतीस, फिर प्लस बीस जोड़े, तो यानी कि प्लस दो और प्लस बीस जोड़ना है। तो यहाँ पे देखिए अब छिहत्तर में अगर अपन अब क्या करेंगे तो छः छप्पन, छप्पन में दोस्तों अब अपन क्या करेंगे कि बीस जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा छिहत्तर, तो अपना राइट आंसर हो जाएगा छिहत्तर आ जाएगा, बीस जोड़ेंगे छप्पन में तो छिहत्तर, बी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। आगे देखिए, कमलेश अनिल का भाई है, कमलेश अनिल का भाई है, सुंदरी मदन की बहन है, अनिल सुंदरी का पुत्र है, तो कमलेश का सुंदरी से क्या संबंध है? सीधा सा है भाई, कौन सा संबंध हो जाएगा? तो इसमें संबंध हो जाएगा पुत्र का, बी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। आगे देखिए, छात्रों की एक कतार में सुमित्रा दाएं से बाईसवें स्थान पर है, रवीना बाएं से पंद्रहवें स्थान पर है, ये दोनों अपना स्थान बदल ले तो सुमित्रा अब दाएं से पच्चीसवें स्थान पर आ जाती है। तो बताइए रवीना का अब बाएं से कौन सा स्थान होगा? तो रवीना का बाएं से कौन सा स्थान होगा? तो दोस्तों सीधा सा है, आप इसको आराम से बैठ के सोल्व कर लीजिएगा। राइट आंसर मैं आपको बता देता हूँ, अठारहवां स्थान आएगा। ठीक है, आगे देखिए, इसमें देखिए ये शब्द दे रखे हैं चार, अपने को क्रम में अपने को जचाना है इसको, ठीक है, और क्रम में जचाएंगे। देखिए सबसे पहले अपन सुनेंगे, सुने के सुनेंगे बाद में अपन बोलेंगे, सुनने के बाद में अपन क्या करेंगे, बोलेंगे, ठीक है। बोलने के बाद में दोस्तों अपन क्या करेंगे, लिखेंगे, और लिखने के बाद में दोस्तों अपन पढ़ेंगे, ठीक है। तो अपना राइट आंसर इसमें दो चार तीन एक इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए इसमें दोस्तों ये तिहत्तर नंबर का प्रश्न है। यहाँ पे देखिए कथन दे रखा है, सभी तंबू घर हैं, सभी जो तंबू है वो क्या है, <coughs> सभी तंबू है वो घर है, तो यहाँ पे मैं जी लिख देता हूँ घर को, ठीक है। सभी घर है वो ईंट है, तो सभी घर है वो क्या है, ईंट है, ठीक है। अब देखिए आगे, सभी ईंट है वो स्टोर है, तो सभी ईंट है वो स्टोर है, एस लिख दिया मैंने यहाँ पे। अब दोस्तों यहाँ पे निष्कर्ष में देखिए, निष्कर्ष में क्या होगा, यहाँ पे देखिए सभी ईंट घर हैं, तो सभी ईंट है वो घर है, तो दोस्तों ये तो अपने इसमें गलत हो जाएगा, सभी ईंट घर कहाँ पर है, ठीक है। देखिए कुछ स्टोर तंबू हैं, ये बात बिल्कुल सही है, तो इतना इसमें बी नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा, केवल सेकंड अनुसरण करता है। जो अगला चौंतीस पैंतीस नंबर प्रश्न है, ये दोस्तों आपको डायग्राम से संबंधित इसको सोल्व करना होगा, ठीक है। ये क्वेश्चन मैं आपको अलग से इसकी प्रश्नावली करवा दूंगा अलग से, ठीक है। आगे देखिए 136 नंबर प्रश्न पर अब अपन कंप्यूटर के क्वेश्चन कर लेते हैं फटाफट, 15 क्वेश्चन और, ठीक है। देखिए दोस्तों यहाँ पे देखिए एक छोटे सिलिकॉन चिप पर ट्रांजिस्टरों और अन्य इलेक्ट्रॉनिक उपकरणों के साथ पूर्ण इलेक्ट्रॉनिक सर्किट को क्या कहते हैं, तो इसको क्या कहते हैं, तो इसको बोलते हैं दोस्तों क्या बताइए, तो इसको बोलते हैं इंटीग्रेटेड सर्किट। आगे देखिए किसी ऑब्जेक्ट को प्रॉपर्टीज को एक्सेस करने के लिए किस माउस की कौन सी तकनीक का प्रयोग करना चाहिए, तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा कौन सी तकनीक का, तो इसमें राइट क्लिक का प्रयोग करना चाहिए। आगे देखिए information processing cycling sorry information processing cycle के पोर्शन के दौरान कंप्यूटर किसी सोर्स से डाटा लेता है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है इनपुट। नेक्स्ट है सॉफ्टवेयर के आ, किसमें कमांडो और ऑप्शनों की सूची होती है, तो ये होती है दोस्तों इसमें मेन्यू बार में। 140 नंबर प्रश्न है, इसमें देखिए किससे गेम खेलना आसान हो जाता है, तो दोस्तों जॉयस्टिक से गेम खेलना आसान हो जाता है, जॉयस्टिक एक इनपुट इकाई है। नेक्स्ट है देखिए, किसी भी समय कितने प्रकार के डॉक्यूमेंट खोले जा सकते हैं, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है कितने, तो दोस्तों वो है इसमें टास्क बार जितने डिस्प्ले कर सके उससे अधिक नहीं, तो इसमें डी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, नंबर पैड वाले डायरेक्शनल एरो के रूप में काम करे, इसके लिए कौन सी कुंजी दबानी होगी? तो दोस्तों कौन सी कुंजी दबानी होगी? तो दोस्तों नमलॉक दबाना होगा। आगे देखिए, जो अनुदेश आसानी से समझ में आ जाए उन्हें कहा जाता है, तो उन्हें कहा जाता है दोस्तों यूजर फ्रेंडली। नेक्स्ट आगे देखिए, अनुदेशों के उस सेट को क्या कहते हैं जो बताता है कि कंप्यूटर को क्या करना है, जो बताता है कि कंप्यूटर को क्या करना है तो वो उसको प्रोग्राम कहते हैं। नेक्स्ट, सॉफ्ट कॉपी एक अदृश्य आउटपुट है, तो हार्ड कॉपी क्या है? तो हार्ड कॉपी है वो दोस्तों क्या है बताइए, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है इसमें कंप्यूटर के प्रिंटेड पुर्जे, तो इसमें बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, आउटपुट क्या है, आउटपुट क्या है तो दोस्तों वह जो प्रोसेसर यूजर को दे वो होता है आउटपुट। नेक्स्ट है, आगे देखिए, पेज पर तत्वों की भौतिक व्यवस्था को डॉक्यूमेंट का कहते हैं, क्या कहते हैं? तो डॉक्यूमेंट का दोस्तों फॉर्मेट कहते हैं। नेक्स्ट है, इनपुट आउटपुट और प्रोसेसिंग डिवाइसों का एक समूह है, सॉरी एक साथ समूह बना दिया जाए, इनपुट आउटपुट और प्रोसेसिंग डिवाइसों का एक साथ समूह बना दिया जाए तो यह निम्न में से किसको निरूपित करता है? तो किसको निरूपित करता है? तो दोस्तों कंप्यूटर सिस्टम को निरूपित करता है। आगे देखिए, अधिकांश वेबसाइटों में मेन पेज होता है जो वेबसाइटों में बाकी पेजों के लिए द्वार का कम काम करता है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें होम पेज, बी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, इसमें देखिए कंप्यूटर फाइलों के बारे में निम्न में से कौन सा कथन है वो सत्य नहीं है, तो कौन सा कथन है वो इसमें सत्य नहीं है, तो यहाँ पे यहाँ पे देखिए फाइल की विषय वस्तु को इंगित करने के लिए प्रयोक्ता फाइल एक्सटेंशन देता है, ये गलत हो जाएगा दोस्तों, एक्सटेंशन प्रयोक्ता फाइल खुद नहीं देता है, ठीक है, तो इसमें सी नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। बाकी और इसमें सारे के सारे सही हैं। ये मॉडल पेपर आपको कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताएं, और अगर आपने अभी तक Aaradhya RAS Academy के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर दें, बेल आइकन को दबाएं, वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक करें और अपने फेसबुक व्हाट्सएप ग्रुप पर अपने मित्रों को दोस्तों शेयर जरूर करें। कल दूसरा नंबर का मॉडल पेपर आएगा, तैयार रहिएगा। जय हिंद, जय भारत मित्रों।